अगर आप भी इस तरह की सेल्स चाहते हो print On Demand में तो आपको ये फुल कोर्स देखना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमें एक और सेल आ चुकी है। Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो भाई आज का वीडियो भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बिकॉज आज मैं आपको बताऊंगा print On Demand business के बारे में। आप लोग की काफी डिमांड के बाद मैं ये फुल कोर्स ला रहा हूँ, जहां पर मैं आपको स्टार्ट टू एंड सारी चीजें बताऊंगा कि आप print On Demand business को कैसे स्टार्ट कर सकते हो। ये कोर्स हो सकता है काफी बड़ा होगा, लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि आप कोई भी पार्ट स्किप मत करना, अदरवाइज आप काफी कुछ चीजें मिस कर जाओगे। तो चलिए इस कोर्स को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, इस कोर्स को हम पांच से छह स्टेप्स में डिवाइड करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं what is print on demand. Print on demand क्या होता है, आइए इसे शॉर्ट में समझते हैं। देखो, print On Demand एक ऐसा बिजनेस मॉडल है जहां पर आपके पास कुछ प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे कि T shirt, mugs, phone cover वगैरह वगैरह। ये सारे प्रोडक्ट जो है प्लेन होते हैं, मतलब इनमें कोई डिजाइन नहीं होती। अब आपका क्या काम है, आपको इन प्रोडक्ट पे जो है डिजाइनिंग करनी है और डिजाइन करने के बाद आपको बस सेल्स लाना है। बाकी प्रोडक्ट से लेके प्रोडक्ट पे प्रिंट करना और उसको डिलीवर करना, वो सारा काम आपका सप्लायर करेगा। Print On Demand काफी हद तक सिमिलर है ड्रॉप शिपिंग के, बस इसमें आपको डिजाइनिंग करनी होती है। तो चलिए इस कोर्स की शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्टेप से, how to create a print on demand design. अब देखो, ये पूरा कोर्स ही डिजाइन पे डिपेंड है। जितनी अच्छी आप डिजाइन बनाओगे उतने ही चांसेस है कि लोग आपसे परचेस करेंगे। अब देखो, print On Demand डिजाइन के लिए मैं दो प्लेटफॉर्म का यूज करता हूँ। Number one Etsy dot com, number two Canva. सबसे पहले चलते हैं एटसी डॉट कॉम पे। जैसे कि आप देख सकते हैं, अब देखो यहाँ पर आपको काफी सारी रेडीमेड डिजाइन मिल जाएगी। अगर आप यहाँ पर सर्च करोगे टी शर्ट डिजाइन बंडल, तो आप देख सकते हैं काफी सारी डिजाइन हमारे सामने आ चुकी है। मान लो अगर मुझे ये डिजाइन पसंद आती है तो मैं इस पर जाऊंगा और इसे यहाँ से परचेस कर लूंगा। ये उन लोगों के लिए है जिनको रेडीमेड डिजाइन चाहिए। अब देखो यहाँ अनलिमिटेड डिजाइन है, जैसे कि ये वाली, ये सारी टेक्स्ट डिजाइन है, इसे भी आप जो है परचेस कर सकते हो। अब देखो ऐसी काफी सारी डिजाइन मेरे पास अवेलेबल है जो मैं आपको फ्री में प्रोवाइड करूंगा। तो एंड तक इस वीडियो को देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा कि आप इस बोनस को फ्री में डाउनलोड कैसे कर सकते हो। अब चलते हैं सेकंड प्लेटफॉर्म पे, विच इज कैनवा. अब देखो, वो लोग जिन्हें रेडीमेड डिजाइन नहीं चाहिए, उन्हें खुद से डिजाइन क्रिएट करनी है, तो वो लोग कैनवा का यूज कर सकते हैं। सिंपली आपको कैनवा डॉट कॉम पर आना है और सर्च करना है टी शर्ट डिजाइन। यहाँ पर भी आपको काफी सारी डिजाइन ऑलरेडी मिल जाएगी जो कि रेडीमेड है, लेकिन इसमें आपको एडिटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे मान लो अगर मुझे ये डिजाइन पसंद आती है तो मैं उस पर क्लिक करूंगा एंड फिर कस्टमाइज करूंगा। अब यहाँ से आप इसे एडिट कर सकते हो। मान लो अगर मुझे एडवेंचर को एडिट करना है और उसकी जगह कुछ और लिखना है, जैसे Ejaz Ahmed लिख देता हूं मैं, तो कुछ इस तरह मैं लिख सकता हूँ। इसे आप छोटा बड़ा भी कर सकते हो और इस तरह सेट भी कर सकते हो। सिर्फ यही नहीं, आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो यहाँ से कुछ इस तरह। मान लो कि अगर आपको ये डिजाइन पसंद ही नहीं आ रही है, आपको खुद से बनाना है, तो इसे पूरा सिलेक्ट कीजिए और डिलीट कर दीजिए, इसे भी डिलीट। नाउ लेफ्ट साइड में आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसे अगर आप एलिमेंट्स पे जाते हो और यहाँ पर सर्च करते हो टी शर्ट डिजाइन, तो यहाँ पर आपको काफी सारे ग्राफिक्स मिल जाएंगे। जैसे मैं ये सिलेक्ट करता हूँ, इसे हम बड़ा कर देंगे कुछ इस तरह। फिर लेफ्ट साइड में आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आइए टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ मैं लिख दूंगा Ejaz Ahmed. एक और एक एलिमेंट लेते हैं यहाँ पर, इसका बैकग्राउंड कलर हम चेंज कर देंगे। ये मैंने आपको बस एग्जाम्पल बताया कि इस तरह से जो है आप डिजाइन क्रिएट कर सकते हो। अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूं तो ज्यादातर मैं रेडीमेड डिजाइन का यूज करता हूँ। बाकी अगर आपको डिजाइनिंग आती है तो आप कैनवा का यूज कर सकते हो। चलिए फिलहाल इस कोर्स के लिए हम इस वाली डिजाइन को सिलेक्ट करते हैं। इसे फिलहाल मैं एडिट नहीं करूंगा, आइए इसे यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। तो आपको शेयर पर क्लिक करना है देन डाउनलोड. उसके बाद आप हाई क्वालिटी में इसे डाउनलोड कीजिए। ध्यान में रखिए फाइल टाइप आपकी पीएनजी होनी चाहिए, बैकग्राउंड आपका ट्रांसपेरेंट होगा और सिंपली डाउनलोड कीजिए। सो हमारी डिजाइन जो है डाउनलोड हो चुकी है। तो हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है, जहां पर मैंने आपको बताया कि कैसे आप print On Demand के लिए डिजाइन बना सकते हो या उसे डाउनलोड कर सकते हो। नाउ चलिए चलते हैं सेकंड स्टेप पर, print On Demand सप्लायर। अब देखो print On Demand के लिए काफी सारे सप्लायर्स हैं, जैसे कि qikink, प्रिंटिफाई, प्रिंटरो और भी कई सारे। लेकिन क्योंकि हमेशा मैं यूज करता हूँ qikink, तो इस कोर्स में भी मैं आपको qikink के बारे में बताऊंगा। तो मैं आ चुका हूँ qikink डॉट कॉम पे, जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक print On Demand सप्लायर है। तो जैसे आप यहाँ पर आओगे सबसे पहले आपको साइन अप करना है। मेरा ऑलरेडी साइन अप है तो आइए मैं साइन इन कर लेता हूँ। ओके, सो मैंने लॉग इन कर लिया हूँ और ये रहा qikink का डैशबोर्ड। जैसे आप यहाँ पर आओगे सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स पर और यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन ये पूछ रहा है आपकी वो आपको सबमिट करना है। उसके बाद आपको आना है बैंक डिटेल्स पर और यहाँ पर आपको अपनी बैंक डिटेल को फिल करना है ताकि जो भी आप कमाओगे वो आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाओ। अब ऊपर आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले पे है न्यू ऑर्डर। अगर आपको कोई ऑर्डर आता है तो आप यहाँ से ऑर्डर को जनरेट कर सकते हो मैनुअली। यहाँ से आप सारे ऑर्डर्स चेक कर सकते हो कि कितने ऑर्डर आपको आए हैं। प्रोडक्ट्स में जो है आप प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते हो, जो मैं अभी आपको बताऊंगा। उसके बाद आती है डिजाइन। यहाँ पर आप अपनी डिजाइन को ऐड कर सकते हो, सेव कर सकते हो। नेक्स्ट है रिटर्न्स। जितने भी रिटर्न्स आपको आएंगे वो इस टैब में आपको बताया जाएगा। देन फिर अकाउंट, जहाँ पे सीओडी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, इनवॉइस वगैरह। एंड लास्ट है इंटीग्रेशन, जहां पर आप अपना स्टोर जो है कनेक्ट कर सकते हो qikink से। तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे। अब देखो स्टेप वन में जो है हमने डिजाइन तो क्रिएट कर ली, अब हमें जो है उस डिजाइन की मदद से एक प्रोडक्ट बनाना है। तो यहाँ पर हमें सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे प्रोडक्ट कैटेगरी में। यहाँ पर आके आपको ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। अब देखो qikink की तरफ से हमें काफी सारे प्रोडक्ट मिलते हैं, जैसे कि men's clothing, women's clothing, boys clothing, girls clothing, accessories वगैरह वगैरह। अब मेंस में भी आपको काफी सारे प्रोडक्ट मिलेंगे, जैसे कि half sleeve, full sleeve, hoodie भी अवेलेबल है, जीपर है, जॉगर्स, बेसबॉल कैप, बैग और भी कई सारे। सेम इसी तरह वुमेन्स में भी आपको कई सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे, बॉयज में, गर्ल्स में। एक बार एसेसरीज देखते हैं तो एसेसरीज में आपको mouse pad, bottle, coffee mug, stickers, even mobile covers भी है, ग्रीटिंग कार्ड्स और भी कई सारे प्रोडक्ट। आइए फिलहाल के लिए हम टी शर्ट को सिलेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आएंगे मेंस क्लोथिंग पे, उसके बाद टी शर्ट सिलेक्ट करते हैं। हम ये सिलेक्ट करेंगे round neck half sleeve standard. तो आप देख सकते हैं हमारे सामने टी शर्ट आ चुका है। आपको यहाँ पर प्रिंटिंग के भी अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे, हम डीटीजी ही रखेंगे। जो भी साइज में आप इसे सेल करना चाहते हो वो सारी साइज आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं सारी ही कर लूंगा, एस एम एल एक्सएल। यहाँ पे आपको कलर्स का भी ऑप्शन मिलता है, आपको व्हाइट टी शर्ट चाहिए या ब्लैक। फिलहाल हम व्हाइट पे डिजाइन बनाएंगे। अब जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं ऐड डिजाइन का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है आपको और जो भी डिजाइन आपने बनाए हो, जैसे कि हमने कैनवास एक डिजाइन बनाए है, उसे यहाँ पर आपको पब्लिश करना है। तो मैं इस डिजाइन को अपलोड कर दूंगा। डिजाइन अपलोड हो चुकी है, आप इसे सिलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको जो उस डिजाइन को एडजस्ट करना है, आप जितना बड़ा करोगे इसे उतना ही प्रोडक्ट कॉस्ट आपका बढ़ जाएगा और जितना आप छोटा करोगे उतना ही प्रोडक्ट कॉस्ट कम हो जाएगा। लेकिन इसकी एक लिमिट होती है, जैसे कि अभी 193 है, अगर मैं इससे और कम करता हूँ तो लास्ट ये 192 पे आया है। इसके बाद आप कितना भी छोटा कर दो इसे, ये 192 पे ही रहेगा।
क्योंकि हमें कम से कम कॉस्ट में करना है। तो आइए इसे इतना बड़ा करते हैं कि ये 192 के ऊपर ना जाए। ओके सो इसके आगे अगर मैं बड़ा करता हूँ तो हमारा प्राइस काफी बढ़ रहा है, तो मैं इसे इस तरह कुछ सेट कर दूंगा। ध्यान रखिए आपकी जो प्रिंट क्वालिटी होनी चाहिए वो एक्सीलेंट होनी चाहिए। अगर गुड या पुअर दिखाता है तो आपको उस डिजाइन को अपलोड नहीं करना है, क्योंकि प्रिंटिंग के समय वो डिजाइन काफी गंदी दिखेगी और फिर चांसेस है कि जो आपका कस्टमर है वो आपको रिटर्न कर दे प्रोडक्ट। तो आप जो डिजाइन क्रिएट करोगे उसे हाई क्वालिटी में आपको डाउनलोड करना है। फिलहाल के लिए मैं इसे इतना बड़ा रखूंगा, ठीक है। जैसे आप डिजाइन अपलोड कर दोगे आपको सेव प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। सेम इसी तरह जो है आपको ब्लैक टी शर्ट भी क्रिएट करना है। तो आइए अगेन उस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करते हैं। इस टाइम हम ब्लैक कलर चूज करेंगे, व्हाइट को हटा देंगे। अब देखो हमारी जो डिजाइन है उसका जो टेक्स्ट है वो ब्लैक कलर में है। अगर मैं ब्लैक टी शर्ट पे ही ब्लैक डिजाइन अपलोड करूंगा तो वो दिक्कत नहीं आएगी। तो उसके लिए हमें जो है कलर को चेंज करना होगा। जैसे इस ब्लैक कलर को हम व्हाइट कर देंगे। सेम इसी तरह आपको सभी को व्हाइट कर देना है। इसे भी हम व्हाइट कर देंगे और इसे भी हम व्हाइट कर देंगे। अगर आपको टेक्स्ट समझ में नहीं आ रहा है तो आप बैकग्राउंड को जो है ब्लैक कर दीजिए, ठीक है। अब अगेन शेयर पे जाना है, डाउनलोड पे ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड करके आपको जो है डाउनलोड करना है। हमने डिजाइन को डाउनलोड कर ली है, तो आइए ऐड डिजाइन पर चलते हैं। यहाँ पर अगेन उस डिजाइन को हम अपलोड करेंगे। अपलोड के बाद इसे सिलेक्ट करेंगे। नाउ आप देख सकते हैं हमारी डिजाइन ब्लैक टी शर्ट पे काफी अच्छी लग रही है। सेम अगेन आपको साइज वगैरह सारी चीजें सिलेक्ट करनी है, ब्लैक कलर सिलेक्ट करना है और इसे सेव कर लेना है। अब देखो मैंने आपको टी शर्ट का बताया, अगर आपको कुछ और सिलेक्ट करना है जैसे एसेसरीज में, जैसे कलर कॉफी मग अगर आप सिलेक्ट करते हो, साइज सिलेक्ट करते हो, तो आप यहाँ पर डिजाइन अपलोड कर सकते हो कुछ इस तरह। एनीवेज हमने दो टी शर्ट डिजाइन किए हैं अलग अलग कलर की। तो आइए देखते हैं कि वो प्रोडक्ट कहाँ गए। उसके लिए आपको अगेन आना है प्रोडक्ट्स पे, माय प्रोडक्ट पे आपको क्लिक करना है। तो ये रहे वो दोनों ही प्रोडक्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये रहा white T shirt cool dog वाला और ये रहा black T shirt cool dog का। इसकी फाइनल प्राइसिंग जीएसटी वगैरह सब मिला के आप देख सकते हैं। व्हाइट टी शर्ट का जो प्राइस हुआ है वो है दो सौ अस्सी रुपए। हमने करीबन दो सौ दस तक के जो है प्राइस रखे थे। उसके बाद शिपिंग वगैरह सारी चीजें जब ऐड हुई तो फाइनल प्राइस निकला दो सौ अस्सी रुपए। सेम इसी तरह ब्लैक में हमने काफी बड़ी डिजाइन अपलोड किए थे, वहां पर मैंने प्राइसिंग नहीं देखा, तो वो हो चुका है चार सौ नौ रुपए। तो इसीलिए आपको इमेज जो है प्रॉपर सेट करना है। तो अभी इस कोर्स में हम व्हाइट टी शर्ट का एग्जाम्पल लेके ही चलेंगे, ठीक है। आप लोग एक बार व्हाइट टी शर्ट को देख लीजिए। ये रहा हमारा व्हाइट टी शर्ट, कॉस्ट है दो सौ अस्सी रुपए। अब उसी के राइट साइड में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा पुश टू माय स्टोर. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये प्रोडक्ट जो है आपके स्टोर पे चले जाएगा। हो सकता है आप Shopify यूज कर रहे हो या वूकॉमर्स यूज कर रहे हो या जो भी प्लेटफॉर्म, क्योंकि फिलहाल अभी तक हमने स्टोर क्रिएट नहीं किए हैं तो मैं इसे पुश नहीं करूंगा। लेकिन जैसे ही हम स्टोर क्रिएट कर लेंगे मैं आपको बताऊंगा कि इसे पुश कैसे करना है, क्योंकि पुश करने के लिए भी हमें qikink को जो है हमारे स्टोर से कनेक्ट करना होगा। तो ये सारी चीजें स्टोर क्रिएशन के बाद ही होगी। तो चलिए चलते हैं थर्ड स्टेप पर, how to create a Shopify store for print on demand. तो अब जो है हम स्टोर क्रिएट करेंगे Shopify पे print On Demand के लिए। तो आपको आना है shopify.com पे एंड स्टार्ट फ्री ट्रायल पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको सर्वे के लिए कहेगा, आप स्किप कर दीजिए। उसके बाद अपनी कंट्री सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद साइन अप कीजिए एंड अपना ओटीपी डालने के बाद लॉग इन कीजिए। ओके, सो हमने लॉग इन कर लिए है, हमारा स्टोर अभी क्रिएट हो रहा है। एंड नाउ फाइनली हम आ चुके हैं Shopify के डैशबोर्ड पे। सो गाइस Shopify की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप मेरे लिंक के थ्रू Shopify पे साइन अप करते हो तो आपको मेरी तरफ से ड्रॉप शिपिंग कैलकुलेटर बिल्कुल फ्री में मिलेगा, जहां पर आप print on demand, drop shipping, e commerce इन सभी बिजनेस के कैलकुलेशन काफी इजीली कर सकते हो। उसके लिए सिंपली आपको मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करना है।
आपको बोनस मिल जाएगा। अब यहाँ पर हमें अपना स्टोर क्रिएट करना है print On Demand के लिए। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि shopify पे आपको थ्री डेज का फ्री ट्रायल मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे लिखा है three days left in your trial. उसके बाद जो पहला महीना मिलेगा आपको, वहां पर आपको सिर्फ बीस रुपए ही पे करना है, ओनली ट्वेंटी रुपीज, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। लेकिन उसके बाद अगर आपको अपने स्टोर को कंटिन्यू रखना है तो आपको shopify का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। सबसे पहले तो हम फर्स्ट मंथ जो ट्वेंटी रुपीज में हमें मिल रहा है, आइए उसे क्लेम करते हैं। तो उसके लिए आपको सिलेक्ट अ प्लान पर क्लिक करना है। यहाँ पर shopify के आपको कुछ प्लान्स मिलेंगे। मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप बेसिक के साथ ही जाइए, बाकी एडवांस फीचर के लिए आप ये सब सिलेक्ट कर सकते हो। तो सिलेक्ट बेसिक। अब यहाँ पर आपको अपनी कार्ड डिटेल डालनी है, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, या आप यूपीआई भी कर सकते हो। सो यहाँ पर मैंने अपनी यूपीआई डिटेल डाल दिया हूँ। आइए सेटअप यूपीआई पर क्लिक करते हैं। देखो, जैसे ही आप यूपीआई सेटअप करोगे ना, तो आपको यहाँ पर पांच हजार रुपए पे करने के लिए कहेगा। लेकिन ध्यान में रहे, ये पांच हजार सिर्फ दिखता है, पांच हजार आपके अकाउंट से नहीं कटेंगे, सिर्फ बीस रुपए ही कटेंगे। हाँ, लेकिन जैसे ही फर्स्ट मंथ कंप्लीट हो जाएगा तो जिन्हें भी अपना स्टोर कैंसिल करना होगा वो पहले ही अपना स्टोर कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि shopify ऑटो रिन्यू कर देगा और जैसे ही वो ऑटो रिन्यू करेगा आपके अकाउंट से ऑटोमेटिकली अगले महीने के पैसे कट जाएंगे, जो है करीबन दो हजार रुपए बेसिक प्लान पे। तो आइए बीस रुपए मैं पे कर लेता हूँ। ओके, सो मैंने पे कर दिया हूँ। फिलहाल अभी दस रुपए ही कटे हैं। एनीवेज, अब मैं सब्सक्राइब पर क्लिक कर दूंगा। जो जो मैं कर रहा हूँ एज इट इज आपको फॉलो करना है। अब यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम सारी चीजें डालनी है एंड कंफर्म करना है। सो गाइस, हमारा shopify का अकाउंट सेटअप हो चुका है, पेमेंट भी हो गई। अब आइए स्टोर क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम स्टोर का नाम चेंज करेंगे। अगर आप देखोगे, जैसे ही मैं अपने स्टोर पर जाऊंगा यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं अभी हमारा स्टोर कुछ इस तरह से दिख रहा है। ऊपर लिखा है माई स्टोर और नीचे भी यहाँ पर माई स्टोर लिखा हुआ है। तो हमें स्टोर का नाम चेंज करना होगा। उसके लिए आप आ जाइए shopify पे, उसके सेटिंग्स पर आइए, फिर आपको स्टोर डिटेल में यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक करना है। अब यहाँ से स्टोर नेम चेंज कर दीजिए, जैसे माई स्टोर को हटा के हम कर देंगे print on demand. सेव करते हैं। अब अगर मैं अपने स्टोर को रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं ऊपर भी print On Demand लिखकर आया है और नीचे भी। तो हमारे स्टोर का नाम चेंज हो चुका है। अब जो है हमें थीम इंस्टॉल करना है हमारे स्टोर पर। उसके लिए आपको आना है shopify पे, ऑनलाइन स्टोर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको थीम्स का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे बाय डिफॉल्ट ये वाली थीम इंस्टॉल है। हमें ये थीम नहीं चाहिए, हम दूसरी इंस्टॉल करेंगे। उसके लिए आपको आना है नीचे और ये वाली जो थीम दिख रही है रिफ्रेश, उसे सिलेक्ट करना है। देन ट्राई थीम पर क्लिक कीजिए। तो अब जो है हमारी रिफ्रेश थीम इंस्टॉल हो रही है। ओके, सो हमारी थीम इंस्टॉल हो चुकी है। सिंपली आपको यहाँ पर पब्लिश बटन पर क्लिक करना है and then again publish. Now अब अगर आप हमारे स्टोर को रिफ्रेश करोगे तो आप देख सकते हैं इसकी थीम चेंज हो चुकी है। अब ये कुछ इस तरह दिख रहा है। फिलहाल के लिए हमारा ये टेम्परेरी डोमेन है। अगर आप इसे कॉपी करके कोई दूसरे ब्राउजर में इस साइट को ओपन करोगे तो आप देखना यहाँ पर लिखा होगा ओपनिंग सून या एंटर यूजिंग पासवर्ड। तो हमारा स्टोर जो है अभी लॉक है, हमें इसे अनलॉक करना होगा ताकि कोई भी अगर हमारे स्टोर पर आता है तो हमारा स्टोर उसे ओपन मिले, ना कि उसे पासवर्ड डालना पड़े। बाय डिफॉल्ट shopify जो पासवर्ड डाल के रखता है, तो आइए उस पासवर्ड को रिमूव करते हैं। रिमूव करने के लिए आपको थीम्स वाले ऑप्शन में ही यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा रिमूव पासवर्ड का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो पासवर्ड है वो रिमूव हो चुका है। अब अगर आप इसे रिफ्रेश करोगे तो हमारा स्टोर डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। अब देखो स्टोर क्रिएट करने के लिए तीन चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले home page, second product page and third checkout page. तो सबसे पहले हम होम पेज डिजाइन करेंगे। उसके लिए आप अगेन आ जाइए ऑनलाइन स्टोर थीम्स पर और जो थीम आपने इंस्टॉल की हो रिफ्रेश, उसके आगे आपको ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइज का, उस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से जो आप होम पेज को कस्टमाइज कर सकते हो यानी कि डिजाइन कर सकते हो। मान लो जैसे कि ऊपर लिखा है वेलकम टू आवर स्टोर, तो जैसे आप उस पर क्लिक करोगे राइट साइड में आपको ऑप्शन आ जाएगा कलर चेंज करने का। आइए एडिट पर क्लिक करते हैं और जो भी आपको इसका बैकग्राउंड कलर चाहिए आप उसे इस तरह से चेंज कर सकते हो। तो हम इसे ब्लैक कर देंगे, ठीक है। और अगर आप इस टेक्स्ट को चेंज करना चाहते हो तो उसी के लिए लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा अनाउंसमेंट बार के नीचे वेलकम टू आवर स्टोर, उस पर आपको क्लिक करना है एंड देन राइट साइड में आके आपको टेक्स्ट को चेंज करना है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हूँ welcome to our print on demand store. Same इसी तरह आप हेडर भी चेंज कर सकते हो। ये रहा हेडर, उस पर आपको क्लिक करना है। राइट साइड से आप कलर चेंज कर सकते हो, जैसे कि मैं इसका बैकग्राउंड कलर कर दूंगा ब्लैक, ठीक है। अब उसी के नीचे आपको पैडिंग का ऑप्शन मिलता है, टॉप पैडिंग एंड बॉटम। अगर आपको टॉप से गैप क्रिएट करना है और बॉटम से भी, तो आप सिंपली इसे इंक्रीज कर दीजिए कुछ इस तरह। अब जैसे कि आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हो, यहाँ पर मेन्यू बार है, होम, कैटलॉग और कॉन्टैक्ट। जैसे अगर कोई कॉन्टैक्ट पे क्लिक करता है तो वो कॉन्टैक्ट पेज पे आ जाएगा, होम पे कोई क्लिक करेगा तो वो होम पेज पे आ जाएगा। अगर आपको इस मेन्यू बार को चेंज करना है, यानी कि इसमें से कुछ डिलीट करना है या इसमें कुछ ऐड करना है, तो आपको राइट साइड में यहाँ पर मेन मेन्यू का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है तो आप मेन मेन्यू में आ जाओगे। अब यहाँ से आपको जो भी डिलीट करना है, जैसे कि अगर आपको कैटलॉग डिलीट करना है जो कि यहाँ पर है कैटलॉग, तो सिंपली आप कैटलॉग को यहाँ से डिलीट कर सकते हो, रिमूव, सेव कर दीजिए। अब जैसे आप इसे रिफ्रेश करोगे तो आप देख सकते हैं कैटलॉग मेन्यू जो है हट चुका है। अब मान लो अगर आपको इसमें मेन्यू ऐड करना है तो आपको ऐड मेन्यू का यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, आप ऐड मेन्यू कीजिए और जो भी टाइप करना है जैसे कि प्रोडक्ट्स वो टाइप कीजिए। देन नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा सर्च या पेस्ट लिंक, तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे ऑलरेडी काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो हम प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हैं और इसे ऐड कर देंगे। आइए सेव करते हैं। अब अगर आप स्टोर को रिफ्रेश करोगे तो आप देख सकते हैं प्रोडक्ट मेन्यू आ चुका है। जैसे आप प्रोडक्ट पे जाओगे तो प्रोडक्ट पेज जो है ओपन हो जाएगा। नाउ अब चलते हैं स्लाइड पर। देखो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो है एक इमेज अपलोड की गई है। अगर आपको इस इमेज को चेंज करना है तो राइट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट इमेज का, तो उस पर क्लिक कीजिए और जो भी आप इमेज अपलोड करना चाहते हो उसे अपलोड कीजिए। जैसे मैं ये वाली इमेज अपलोड करूंगा मेरे पिछले वीडियो का थंबनेल, तो आइए इसे अपलोड करते हैं। डन। नाउ आप देख सकते हैं हमारी इमेज जो है चेंज हो चुकी है। उसी के साथ अगर आपको इस टेक्स्ट को चेंज करना है तो लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा ब्राउज आवर लेटेस्ट प्रोडक्ट, उस पर क्लिक कीजिए। देन राइट साइड में आके उस हेडिंग को आपको यहाँ से चेंज कर देना है, ब्रांडेड टी शर्ट। तो यहाँ मैंने लिख दिया हूँ branded T shirt store. Heading size आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। यहाँ पर बटन भी है शॉप ऑल का, आप इस बटन को चेंज कर सकते हो जैसे कि बाय नाउ, और उसी के नीचे बटन लिंक का भी ऑप्शन है, जो भी आप पेज सिलेक्ट करना चाहते हो आप वो कर सकते हो। तो फिलहाल मैं प्रोडक्ट ही रखूंगा। जैसे कोई भी इस पर क्लिक करेगा बाय नाउ पे तो वो प्रोडक्ट पेज पे डायरेक्टली चला जाएगा जहां पर हमारे सारे प्रोडक्ट्स रहेंगे।
आप इसकी पोजीशन को चेंज कर सकते हो यहाँ से, ठीक है, जैसे कि मैं इसे राइट में कर देता हूँ, तो मैंने बॉटम राइट में इसे रखा हूँ। अब गाइस जो इमेज है इसे स्लाइड करते हैं। मान लो कि अगर आपको एक और इमेज ऐड करनी है तो लेफ्ट में आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऐड स्लाइड का, उस पर आपको क्लिक करना है। देन अगेन सेम आप कोई भी इमेज सेलेक्ट कीजिए, जैसे मैं ये वाला थंबनेल यूज करूंगा मेरा, डन करते हैं। नाउ आप देख सकते हैं हमारा ये वाला थंबनेल या ये वाली इमेज जो है अपलोड हो चुकी है। सेम अगेन आप यहाँ से राइट साइड में टेक्स्ट वगैरह चेंज कर सकते हो। नाउ इसे सेव करते हैं। अब आइए स्टोर को रिफ्रेश करके देखते हैं कि कैसा दिख रहा है। तो हमारा स्टोर कुछ इस तरह से दिख रहा है जैसे कि आप देख सकते हो। और जैसे ही आप सेकंड इमेज पर जाओगे तो ये वाली इमेज आ जाएगी। नाउ अब बारी आती है फीचर्ड प्रोडक्ट सेक्शन की। जनरली इस सेक्शन को मैं चेंज नहीं करता हूँ, बाय डिफॉल्ट ही अच्छा लगता है। ये जो आप देख रहे हो टी शर्ट वगैरह, जैसे आप प्रोडक्ट क्रिएट करोगे ना ऑटोमेटिकली ये सारी चीजें चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पर कोई चेंज करने जैसा है नहीं, लेकिन अगर आपको स्टिल टेक्स्ट वगैरह चेंज करना है तो राइट साइड से आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो कुछ इस तरह। उसी के नीचे एक और सेक्शन है जो कि है सब्सक्राइब सेक्शन। इसे भी मैं ऐसे सेम ही रखता हूँ, चेंज नहीं करता हूँ। लेकिन अगर आपको चेंज करना है तो लेफ्ट साइड से आप टेक्स्ट वगैरह चेंज कर सकते हो और राइट साइड से कलर। अब बारी आती है लास्ट यानी कि फुटर की, उस पर आपको क्लिक करना है। अब देखो आपको पता होगा कोई भी स्टोर पे आप जाओगे तो उस स्टोर के एंड में आपको privacy policy, terms condition, disclaimer सारी चीजें दिखाई देगी। उसे कहते हैं पॉलिसीज पेज। तो यहाँ पर भी जो हमें पॉलिसीज क्रिएट करनी होगी, जैसे कि ऑलरेडी एक क्रिएट है प्राइवेसी पॉलिसी, हमें टर्म्स कंडीशन, डिस्क्लेमर सारी चीजें बनाना है। तो उसके लिए राइट साइड में आप यहाँ पर आइए, नीचे आपको जाना है और ये जो शो पॉलिसी लिंक्स है इसे आपको इनेबल करना है। मेरा ऑलरेडी इनेबल है, अगर आप इसे डिसेबल करोगे तो देखो ये प्राइवेसी पॉलिसी हट गया, तो इसे आप इनेबल कर दीजिए। नाउ आइए इसमें कुछ और पॉलिसीज ऐड करते हैं। उसके लिए आपको पॉलिसी सेटिंग्स यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। अब देखो Shopify में पॉलिसीज पेज बनाना बहुत ही आसान है। जैसे कि प्राइवेसी पॉलिसी ऑलरेडी बनी हुई है, आइए return and refund policy create करते हैं, तो उस पर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पर इंसर्ट टेम्पलेट पर आप क्लिक कीजिए तो ऑटोमेटिकली ये जो है आपका पेज क्रिएट कर देगा। अगर आपको कुछ भी चेंज करना है, जैसे कि आपको एड्रेस वगैरह डालना है तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हो इसे। फिलहाल मैं इसे ऐसे ही रहने दूंगा, आपको पब्लिश कर देना है। सेम इसी तरह आपको टर्म्स एंड कंडीशन भी करना है, यानी terms of service. Insert template पर आपको क्लिक करना है। जो भी चेंजेस आपको यहाँ पर लग रहे हैं, जैसा कि आपको फोन नंबर डालना है या डोमेन वगैरह कुछ अलग लिखना है, तो आप यहाँ से इसे एडिट करके पब्लिश कर सकते हो। अगेन शिपिंग पॉलिसी, अब जो भी आपकी शिपिंग पॉलिसी है यहाँ पर आपको टेम्पलेट नहीं मिलेगा। जैसे कि मैं यहाँ पर टाइप करूंगा shipping within five to ten days, publish करता हूँ। एंड फाइनली कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, आप यहाँ पर अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल डाल दीजिए या इंसर्ट टेम्पलेट पर आप जैसे क्लिक करोगे तो सारा आपका डेटा यहाँ पर आ जाएगा, इसे पब्लिश कर दीजिए। अब आइए इसे सेव करते हैं। अब जैसे ही आप अपने स्टोर को रिफ्रेश करोगे, नीचे की साइड आप देख सकते हैं सारी पॉलिसीज क्रिएट हो चुकी है, privacy, refund, terms condition, shipping policy और कॉन्टैक्ट। अगर मैं रिफंड पॉलिसी पे जाता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारा पेज क्रिएट हो चुका है। अब गाइस मान लो कि अगर आपको इस होम पेज में एडिशनल चीजें ऐड करनी है तो वो कैसे करें, तो उसके लिए आप ऊपर आ जाइए। मान लो कि ये प्रोडक्ट सेक्शन के ऊपर या इस स्लाइड के नीचे मुझे कुछ ऐड करना है, तो आप जैसे ही यहाँ पर आओगे ना तो आपको प्लस बटन का ऑप्शन मिलेगा कुछ इस तरह, ठीक है। तो उस प्लस यानी कि उस ऐड सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको काफी सारे सेक्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि मैं वीडियो ऐड करना चाहूंगा तो आइए देखते हैं वीडियो किधर है। ओके, तो यहाँ पर वीडियो है। जैसे ही मैं वीडियो पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर एक वीडियो ऐड हो जाएगा। अब उसी के राइट साइड में आपको यूआरएल का ऑप्शन मिलेगा वीडियो के लिए, तो आइए हम अपने ही यूट्यूब वीडियो का यूआरएल डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने अपना यूआरएल पेस्ट कर दिया। अब अगर आप इसे प्ले करोगे तो हमारा वीडियो प्ले होगा, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर कवर इमेज अपलोड करेंगे। तो अगेन आइए सिलेक्ट इमेज पर, जो भी आपको इमेज अपलोड करना है, मैं इस टाइम ये वाली इमेज अपलोड करूंगा, ठीक है। डन करते हैं ना, आप देख सकते हैं हमारा वीडियो भी जो है यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब अगर आपको अगेन एक सेक्शन ऐड करना है तो फिर प्लस पर क्लिक कीजिए। हम ये वाला इस टाइम ऐड करेंगे इमेज विथ टेक्स्ट, सिलेक्ट करते हैं तो हमारा सेक्शन ऐड हो चुका है। अगेन राइट साइड में जो है आपको इमेज का ऑप्शन मिलेगा, तो जो भी आप इमेज अपलोड करना चाहते हैं वो कर दीजिए। फिलहाल मैं अपनी इमेज अपलोड करूंगा, ओपन करते हैं, डन। नाउ जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी इमेज आ चुकी है। यहाँ पर मैं अपने बारे में लिख सकता हूँ। लेफ्ट साइड में टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ से आप टेक्स्ट चेंज कर सकते हो एंड नीचे यहाँ से आप डिस्क्रिप्शन भी जो है चेंज कर सकते हो। उसके नीचे आपको बटन का ऑप्शन मिलेगा, आप बटन भी जो है यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। नाउ सेव करते हैं। अब देखते हैं कि हमारा स्टोर कैसा दिख रहा है। ये रहा हमारा वीडियो
गाइस मैंने सोचा नहीं था कि मुझे।
और उसी के नीचे जो है एक और एक section and product section. Now guys अब जो है हम होम पेज पे एफएक्यू ऐड करेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम प्रोडक्ट सेक्शन के नीचे रखेंगे। यहाँ पर प्लस पर क्लिक करना है और नीचे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कोलैप्सिबल कंटेंट का, उस पर आप क्लिक कीजिए। तो एक तरीके से यहाँ पर ये एफएक्यू बन गया है। राइट साइड में आपको ऑप्शन मिल जाएगा हेडिंग चेंज करने का, तो यहाँ पर मैं टाइप करूंगा एफएक्यू एंड लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर जो है टाइटल और डिस्क्रिप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले कोलैप्सिबल कंटेंट पर चलते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने लिखा what payment methods do you accept. नीचे ही आपको रो कंटेंट का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर लिख दीजिए जो भी आपको लिखना है। फिलहाल के लिए मैंने शॉर्ट में लिखा हूँ credit card, debit card and UPI. अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हैं ये एक तरीके का एफएक्यू बन चुका है। सेम आपको इसी तरह सेकंड कोलैप्सिबल कंटेंट को भी जो है चेंज करना है, तो इस पर क्लिक कीजिए। राइट साइड में हम लिख देंगे शिपिंग टाइम। ये मैं काफी शॉर्ट में लिख रहा हूँ। अब सेव करते हैं। नाउ जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे स्टोर पे जो है एफएक्यू आ चुका है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो लिख कर आ रहा है credit card, debit card, shipping time जो है five to ten days. Same आपको इसी तरह सबके लिए करना है। सो गाइस मैंने आपको बता दिया कि आप किस तरह से जो है होम पेज क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही आसान है shopify पे। तो हमारा होम पेज क्रिएट हो चुका है। आइए एक बार मैं आपको अपने स्टोर का बताता हूँ कि मेरा होम पेज कैसा डिजाइन किया गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा मेरा होम पेज, ठीक है। नीचे ये रहे कुछ प्रोडक्ट्स, उसी के नीचे आप देख सकते हैं ये रहा एफएक्यू। मैं इसे जो है ओपन कर देता हूँ ताकि अगर आपको कॉपी करना हो या देख के आपको टाइप करना हो अपना एफएक्यू तो आप टाइप कर सकते हो। अब क्योंकि हमारा होम पेज बन चुका है तो आइए इसे एग्जिट कर लेते हैं। सो अब बारी आती है प्रोडक्ट पेज की। जैसे कि मैंने आपको बताया तीन चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, home page, product page and checkout page. हमारा होम पेज रेडी हो चुका है, तो अब हम क्रिएट करेंगे प्रोडक्ट पेज। अब देखो प्रोडक्ट पेज क्रिएट करने के लिए हमें प्रोडक्ट्स को ऐड करना होगा। तो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा प्रोडक्ट्स का, उस पर आपको क्लिक करना है, देन ऐड प्रोडक्ट पे आपको क्लिक करना है। अब जो भी प्रोडक्ट आप क्रिएट करना चाहते हो तो सिंपली आपको उसका टाइटल डालना है, उसका डिस्क्रिप्शन डालना है, उस प्रोडक्ट की इमेजेस अपलोड करना है और प्राइसिंग डालनी है। जैसे ही आप ये सब कर लोगे आपका प्रोडक्ट पेज रेडी हो जाएगा। अब क्योंकि ये जो कोर्स है वो print On Demand पे है तो हम पूरा वही प्रोसेस फॉलो करेंगे जो print On Demand में होता है। अभी जो मैंने आपको तरीका बताया प्रोडक्ट ऐड करने का, ये आप ड्रॉप शिपिंग में कर सकते हो या ई कॉमर्स में या मैनुअली अगर आपको करना हो तो। अब क्योंकि हम print On Demand कर रहे हैं तो हम डायरेक्टली qikink पे जो हमने प्रोडक्ट बनाए हैं उसको हमारे Shopify स्टोर में पुश करेंगे एंड देन उसके बाद एडिट करेंगे। अब वो करने के लिए सबसे पहले आपको qikink को Shopify स्टोर से कनेक्ट करना होगा। उसके लिए लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एप्स का, देन आपको एप्स एंड सेल चैनल पर क्लिक करना है एंड फिर Shopify ऐप स्टोर पर क्लिक कीजिए। अब देखो ये जो है Shopify का ऐप स्टोर है, जहां पर आप मल्टीपल ऐप्स जो है इंस्टॉल कर सकते हो अपनी जरूरत के हिसाब से। अब क्योंकि हमें qikink को कनेक्ट करना है Shopify स्टोर से, तो हम इसके ऐप स्टोर में टाइप करेंगे qikink. तो ऑप्शन आ चुका है qikink का, इस पर आपको क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल, ओके। सो हमारा ऐप जो इंस्टॉल हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में qikink का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर आपको ये लॉगिन करने के लिए कह रहा है या साइन अप। ऑलरेडी हमने qikink पे साइन अप कर चुके हैं, तो आइए इसे यहाँ से लॉगिन करते हैं। अब यहाँ पर आपको अपने qikink का यूजर नेम डालना है, उसके लिए हम अगेन आ जाएंगे qikink डॉट कॉम पर। अब यहाँ पर टॉप राइट साइड में आप देख सकते हो ये रहा आपका यूजर नेम, जैसे कि मेरा है Ejaz five zero five five two at the rate Gmail dot com. तो इस यूजर नेम को मैं यहाँ पर टाइप करूंगा और सबमिट करूंगा। अब यहाँ पर आपको ओटीपी आएगा ईमेल पर, आपको इसे सबमिट करना है। चलिए सबमिट करते हैं। ओके, सो हमारा जो qikink है वो Shopify स्टोर से कनेक्ट हो चुका है। आप इसे रीचेक कर सकते हो qikink पे आके। जैसे आप qikink पे आओगे आपको आना है इंटीग्रेशंस पे, Shopify पर क्लिक करना है। नाउ आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है your Qikink account is successfully integrated with your Shopify store. अब क्योंकि हमारा qikink Shopify स्टोर से कनेक्ट हो चुका है, तो आइए qikink पे हमने जो प्रोडक्ट बनाए थे उसे पुश करते हैं हमारे Shopify स्टोर में। तो उसके लिए आपको आना है प्रोडक्ट्स पे, माय प्रोडक्ट पे जाना है। अब यहाँ पर हमारा जो व्हाइट वाला टी शर्ट है फिलहाल के लिए हम वही पुश करेंगे। तो राइट साइड में आपको पुश टू माई स्टोर का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। अब देखो दो सौ अस्सी रुपए में हमें विथ शिपिंग सारी चीजें मिला के दो सौ अस्सी में हमें ये प्रोडक्ट पड़ रहा है। अब आप इसे जितने में सेल करना चाहते हो आप कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए अगर मुझे इसे सिक्स नाइनटी नाइन में सेल करना है तो यहाँ पर मैं सेलिंग प्राइस में लिखूंगा सिक्स नाइनटी नाइन। ध्यान रहे आप हर साइज के लिए जो है अलग अलग प्राइस ऐड कर सकते हो यहाँ पर, लेकिन फिलहाल के लिए मैं सारे साइज के लिए एक ही प्राइस रखूंगा। तो set this price for all variants, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो सारी प्राइसिंग जो है यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगी। अब कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर ये टाइटल डिस्क्रिप्शन ऐड करने के लिए कहेगा, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप यहां से मत टाइप कीजिए, हम जो इसे डायरेक्टली Shopify स्टोर में ही एडिट करेंगे। पहले Shopify में चलते हैं। यहाँ पर आपको प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। देखो फिलहाल हमने कोई भी प्रोडक्ट क्रिएट नहीं किए हैं, लेकिन जैसे ही मैं qikink पर आके पुश प्रोडक्ट टू स्टोर पर क्लिक करूंगा तो जो हमारा प्रोडक्ट है वो ऑटोमेटिकली Shopify के प्रोडक्ट सेक्शन में ऐड हो जाएगा। अब क्योंकि वो ऐड हो चुका है तो आइए इसे रिफ्रेश करके देखते हैं। सो, हमारा प्रोडक्ट जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ऐड हो गया है, ठीक है। अगर पुश प्रोडक्ट करने के बाद भी आपका प्रोडक्ट Shopify स्टोर में ऐड नहीं होता है तो आप एक बार टाइटल यहाँ पर डाल के देखना, कोई भी एबीसीडी आप लिख देना एंड देन पुश करना तो वो हो जाएगा। नाउ चलिए इस प्रोडक्ट को एडिट करते हैं। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे कि आपको पता है जब हमने ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक किए थे तो वहां पर टाइटल डिस्क्रिप्शन सारी चीजें पूछ रहा था, तो सेम यहाँ पर भी वही पूछेगा। तो जो चीजें मैं यहाँ पर करूंगा print On Demand के लिए, सेम आप वो अपने drop shipping e commerce business के लिए भी कर सकते हो। तो सबसे पहले हम टाइटल डालेंगे। टाइटल में हम लिख देंगे T shirt for dog lovers, ठीक है, बिकॉज यहाँ पर एक डॉग का फोटो है, पीछे कूल लिखा हुआ है। अब आते हैं डिस्क्रिप्शन पे। डिस्क्रिप्शन आप खुद से लिख सकते हो या चैट जीपीटी का यूज कर सकते हो या अगर आपका कोई कॉम्पिटिटर है, उसकी वेबसाइट आपको पसंद आती है तो आप उसके डिस्क्रिप्शन को भी जो है रेफर कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन ऑलरेडी कॉपी करके रखा हूँ, तो आइए इसे पेस्ट कर देते हैं। ये मैंने किसी एक वेबसाइट से लिया हूँ। तो हमारा डिस्क्रिप्शन हो चुका है। अब नीचे आते हैं, यहाँ पर हमें इमेजेस अपलोड करनी है, यानी कि टी शर्ट के मॉकअप्स। अब देखो फिलहाल के लिए हमारे पास मॉकअप्स नहीं है, वो हम अगले स्टेप पे बनाएंगे। तो अभी के लिए हम इमेज वाले पार्ट को स्किप करेंगे, लेकिन बाद में जैसे हम मॉकअप क्रिएट कर लेंगे, हम अगेन प्रोडक्ट पेज पे आके जो है इमेज को अपलोड करेंगे। तो अब नीचे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो साइज वगैरह अगर आपको चेंज करना है वेरिएंट्स, तो आप इस पर जब क्लिक करोगे तो यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हो जो भी आपको करना है। फिलहाल हम ऐसे ही रखेंगे because हमने qikink से जो है इसे पुश किए हैं। नीचे आप देख सकते हैं एस एम एल जो भी साइज है और उनकी जो प्राइस है वो है सिक्स नाइनटी नाइन रुपीज। आप प्राइसिंग यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। सो गाइज हमारा प्रोडक्ट रेडी हो चुका है, इसे सेव कर लीजिए। Now view पर क्लिक करके देखते हैं कि कैसा दिख रहा है हमारा प्रोडक्ट पेज। तो आप देख सकते हैं अभी जो हमारा प्रोडक्ट पेज कुछ इस तरह से दिख रहा है, इतना कुछ खास नहीं है, हमें काफी कुछ चीजें अपडेट करनी होगी। तो उसके लिए आपको आना है ऑनलाइन स्टोर पर, उसके बाद कस्टमाइज पर आपको क्लिक करना है। अब अगर आप नीचे आओगे यहाँ पर तो आप देख सकते हैं हमारा प्रोडक्ट ऐड हो चुका है। मैंने आपको बताया था यहाँ पर पहले काफी सारे टी शर्ट थे, मैंने आपसे कहा था कि जैसे आप कोई भी प्रोडक्ट ऐड करोगे ऑटोमेटिकली ये सेक्शन जो है क्रिएट हो जाएगा। तो ये क्रिएट हो चुका है, सिंपली आपको इस प्रोडक्ट पे क्लिक करना है तो हम आ जाएंगे अपने प्रोडक्ट पेज पे। अब यहाँ जो भी चेंजेस करना है हम कर सकते हैं। सबसे पहले हमें बाय नाउ बटन को ब्लैक करना है, यानी उसका कलर चेंज करना है। तो सिंपली आपको बाय नाउ सेक्शन को जो है इस तरह सेलेक्ट करना है। देन लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा थीम सेटिंग्स का, उस पर जाइए। नीचे जाने के बाद आपको कस्टम सीएसएस का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक कोड डालना है, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये रहा वो कोड, ठीक है। जैसे ही मैंने इसे डाला, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो बटन है वो ब्लैक हो चुका है। अब बटन कलर तो चेंज हो चुका है, लेकिन अगर आप नोटिस करोगे तो हमारे स्टोर का जो बैकग्राउंड कलर है वो थोड़ा ग्रेइश है, तो हम इसे प्रॉपर व्हाइट कर देंगे। उसके लिए आपको अगेन आना है सेटिंग्स पर, कलर्स पर क्लिक करना है और सबसे पहला ये जो कलर है उस पर आपको क्लिक करके बैकग्राउंड पर जाना है और इसे व्हाइट कर देना है। तो नाउ ये व्हाइट कलर हो चुका है, ठीक है। नाउ गाइस आपको याद होगा कि हमने होम पेज पे जो है एफएक्यू ऐड किए थे, यानी कि कोलैप्सिबल कंटेंट। सेम आपको जो है प्रोडक्ट पेज पे भी ऐड करना होगा। अगर आप एक भी प्रोडक्ट पेज पे ऐड कर दोगे ना तो सारे प्रोडक्ट पेज पे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। अगर आप अभी नोटिस करोगे तो नीचे यहाँ पर एफएक्यू नहीं है, तो हमें वो ऐड करना होगा। तो अगेन आपको यहाँ पर ऐड सेक्शन पर क्लिक करना है और सेम वही कोलैप्सिबल कंटेंट आपको सिलेक्ट करना है। देन वही सेम जो मैंने आपको बताया था इस पर आपको क्लिक करना है एंड हेडिंग रो कंटेंट वो आपको चेंज करना है, तो आपका एफएक्यू जो है रेडी हो जाएगा। चलिए इसे सेव कर लेते हैं। अब अगर आप देखोगे तो हमारा प्रोडक्ट पेज कुछ इस तरह से दिख रहा है, जो कि पहले से काफी सही है। लेकिन अगेन इसमें काफी चीजें ऐड करनी बाकी है। जैसे कि सबसे पहले हम यहाँ पर टाइमर ऐड करेंगे। टाइमर से क्या होगा कि यूजर को लगेगा कि जो ऑफर है ये इतने ही टाइम तक है एंड वो उसे जल्द से जल्द परचेस करने की कोशिश करेगा। तो टाइमर कैसे ऐड करें, सबसे पहले तो हम इसे एग्जिट कर लेते हैं यहाँ से। अब आपको जाना है एप्स पर और यहाँ सर्च करना है Proffie banner and countdown timer, ठीक है। इस वाले ऐप को आपको सिलेक्ट करना है। अब आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल। सो हमारा ऐप इंस्टॉल हो चुका है। जैसे आप ऐप को इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा इनेबल ऐप का, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर प्रॉफी ऐप के आगे आपको ये बटन मिलेगा, इसे आप ऑन कर दीजिए। नाउ आपको नीचे आना है, अगेन आपका जो भी प्रोडक्ट है उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको टाइमर जहां पर भी ऐड करना है वहां पर आइए। जैसे कि मैं जो है बाय नाउ बटन के नीचे टाइमर ऐड करूंगा, तो यहाँ पर मुझे प्लस का ऑप्शन मिल रहा है, मैं उस पर क्लिक करूंगा, ऐप्स में जाऊंगा और प्रॉफी बैनर इस वाले ऐप को सिलेक्ट करूंगा। तो टाइमर यहाँ पर आ चुका है, फिलहाल हमें नहीं दिख रहा है बिकॉज अभी तक वो सेटअप नहीं हुआ है। राइट साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये एक आईडी मांग रहा है जो अभी हम क्रिएट करेंगे। तो फिलहाल इसे ऐसे ही रहने देते हैं। वापस आते हैं यहाँ पर shopify पे, ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट न्यू बैनर का, उस पर आपको क्लिक करना है। देन इनसाइड पेज सिलेक्शन पे आपको क्लिक करना है, काउंटडाउन टाइमर, रिकरिंग काउंटडाउन। अब यहाँ पर आपको जो है अपना काउंटडाउन टाइमर क्रिएट करना है। सबसे पहले हम नेम दे देंगे काउंटडाउन टाइमर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो भी चेंज करना है, जैसे कि hurry up sales and in लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से उसे चेंज कर सकते हो। मैं बाय डिफॉल्ट ही रखता हूँ बिकॉज ये काफी अच्छा लगता है। अब आते हैं बैनर सेटअप पर। यहाँ पर आपको काफी कुछ टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, लेकिन जो टेम्पलेट ऑलरेडी है वो काफी अच्छा है तो मैं इसे चेंज नहीं करूंगा। अब एक चीज ध्यान में रखिए, जो इसका बैकग्राउंड कलर है आप देख सकते हैं ग्रे है, इसे भी हमें व्हाइट करना होगा सेम जो हमने अपने स्टोर पे किए। उसके लिए आपको आना है स्टाइल सेटिंग्स पर, यहाँ पर जो बैकग्राउंड कलर है उसे व्हाइट कर देना है। तो ये व्हाइट हो चुका है। नाउ अगर आपको टाइमिंग चेंज करना है, जैसे यहाँ पर सात घंटा दिखा रहा है, तो आप विजिबिलिटी सेटिंग्स पर आइए और यहाँ पर आपको जो भी टाइम चेंज करना है वो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे अगर मैं इसे चार कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं चार घंटा हो जाएगा। एनीवेज इसे सेव करते हैं। जैसे आप सेव करोगे आपको यहाँ पर एक आईडी मिलेगी, इसे आपको कॉपी करना है एंड अगेन आ जाइए सेम वही पेज पर और यहाँ पर इसे पेस्ट कर दीजिए। जैसे आप पेस्ट करोगे, जैसे कि आप देख सकते हैं टाइमर इनेबल हो चुका है। अब इसे भी यहाँ से सेव कर दीजिए। सो गाइस हमारा टाइमर तो क्रिएट हो चुका है, लेकिन अब यहाँ पर हमें ट्रस्ट बैज अपलोड करना है जिससे ये प्रोडक्ट पेज और अच्छा लगेगा। तो आप वो गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप टाइप करोगे ट्रस्ट बैजेस और इमेज पे जाओगे तो यहाँ पर काफी सारे आपको ट्रस्ट बैजेस मिल जाएंगे। मेरे पास ऑलरेडी ट्रस्ट बैज डाउनलोड किया हुआ है, तो आइए उसे अपलोड करते हैं। तो उसके लिए अगेन आपको आना है प्रोडक्ट्स पे, जो भी आपका प्रोडक्ट है उस पर जाना है। अब यहाँ पर सबसे टॉप पे डिस्क्रिप्शन में हम एक इमेज अपलोड करेंगे जो कि होगी ट्रस्ट बैज की, ठीक है। तो ये मैंने बैनर सेलेक्ट कर लिया हूँ एंड इसे अपलोड कर दिया। नाउ सेव करते हैं। अब अगर मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारा ट्रस्ट बैज भी यहाँ पर आ चुका है। आप इसे थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हो एंड इसे हम मिड में रख देंगे। नाउ अब अगर आप देखोगे तो हमारा प्रोडक्ट पेज कुछ इस तरह से दिख रहा है। नाउ गाइस अब जो है हमारे स्टोर पे हमें लोगो ऐड करना है। मैं बात करूँ फेविकॉन इमेज की। जैसे कि आप देख सकते हो हमारे स्टोर पे ये जो टैब है यहाँ पर कोई भी लोगो नहीं है, जिसकी वजह से काफी गंदा लगता है। अदरवाइज अगर आप लेफ्ट साइड में देखोगे तो shopify स्टोर पे shopify का लोगो है। सेम इसी तरह हर स्टोर हर वेबसाइट पे जो है एक फेविकॉन लोगो होता है। तो उसके लिए आपको आना है ऑनलाइन स्टोर पर, थीम्स के कस्टमाइज पर आपको क्लिक करना है, सेटिंग्स पर जाना है, यहाँ पर लोगो, नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा फेविकॉन इमेज का, उस पर आप क्लिक कीजिए और जो भी आप इमेज अपलोड करना चाहते हो, जो भी लोगो, वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। अगेन समझाने के लिए मैं अपनी इमेज ही यूज करूंगा। डन करते हैं एंड सेव। नाउ अब इसे रिफ्रेश करते हैं और देखते हैं कि फेविकॉन इमेज अपलोड हुई या नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारी फेविकॉन इमेज अपलोड हो चुकी है। ये रही मेरी इमेज। तो मैंने आपसे कहा था तीन चीज इंपॉर्टेंट है। पहला होम पेज जो कि हो गया, प्रोडक्ट पेज भी हमारा रेडी हो चुका है। नाउ अब थर्ड यानी कि चेकआउट पेज। तो सबसे पहले देखते हैं कि अभी हमारा चेकआउट पेज कैसा दिख रहा है। तो ये रहा हमारा प्रोडक्ट पेज। जैसे मैं बाय नाउ पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ईमेल या तो फोन नंबर मांग रहे हैं। जाहिर सी बात है कोई भी ज्यादातर ईमेल डाल सकता है यहाँ पर। उस चक्कर में हमें फोन नंबर नहीं मिलेगा, जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर एक एडिशनल फोन नंबर का जो है हमें टैब चाहिए। इवन यहाँ पर ना ही सीओडी अवेलेबल है ना ही ऑनलाइन पेमेंट।
तो ये सारी चीजें हमें सेटअप करनी होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर फोन नंबर का सेक्शन ऐड कर देते हैं। उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स पर, चेकआउट पर आना है एंड यहाँ पर नीचे जाने के बाद आपका ऑप्शन आएगा शिपिंग एड्रेस फोन नंबर, वो आपको रिक्वायर्ड करना है। जैसे आप सेव करोगे, नाउ अब चेकआउट पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फोन नंबर का ऑप्शन आ चुका है। Now guys अब जो है हमें सीओडी इनेबल करना होगा और ऑनलाइन पेमेंट। सीओडी के लिए आपको अगेन आना है यहाँ पर चेकआउट के ऊपर ही आपको पेमेंट्स का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। नीचे आने के बाद मैनुअल पेमेंट, इस पे आपको जाना है और सीओडी सिलेक्ट करना है। यहाँ पर टाइप कीजिए कैश ऑन डिलीवरी और एक्टिवेट कर लीजिए। नाउ अब अगर मैं चेकआउट पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं नीचे कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन आ चुका है। अब अगर आप कंप्लीट ऑर्डर पे क्लिक करोगे तो ये ऑर्डर जो है प्लेस हो जाएगा। अब ऑनलाइन पेमेंट इनेबल करने के लिए आपको यहाँ पर ऊपर ही ऑप्शन मिलेगा ऐड पेमेंट मेथड का, उस पर आपको क्लिक करना है, सर्च बाय प्रोवाइडर पर क्लिक करना है एंड then यहाँ पर सर्च करना है जो भी आप पेमेंट गेटवे सिलेक्ट करना चाहते हो। अब देखो पेमेंट गेटवे अलग अलग टाइप के हैं, जैसे कि रेजर पे है, फोन पे है, स्ट्राइप है, पेपल है। तो आप जो भी पेमेंट गेटवे पे रजिस्टर किए हो आपको वो सिलेक्ट करना है। जैसे कि अगर आप यहाँ पर रेजर पे सर्च करोगे तो आपको रेजर पे का ऑप्शन आ जाएगा, अगर आप फोन पे करोगे तो आपको फोन पे का ऑप्शन आ जाएगा। मेरे पास रेजर पे फोन पे दोनों ही है, तो आइए मैं आपको फोन पे पे करके दिखाता हूँ। तो आपको फोन पे सिलेक्ट करना है, then ये आपको फोन पे का ऐप देगा, उस पर आपको क्लिक करना है और उसे इंस्टॉल कर देना है। अगेन इंस्टॉल, ध्यान में रखिए आप फोन पे ऑलरेडी लॉगिन करके रखिएगा, जैसे मैंने यहाँ पर लॉगिन करके रखा हूँ। अब यहाँ पर ही आपसे मर्चेंट आईडी, सॉल्ट की और आईडी, ये तीनों चीज मांगेगा। सेम ऐसी रेजर पे पे आपको कुछ ना कुछ डिटेल मांगेगा, तो आपको रेजर पे के डैशबोर्ड से वो सारी डिटेल उठाकर Shopify में पेस्ट करना होगा। जैसा हम फोन पे पे करेंगे तो फोन पे के लिए हम आ जाएंगे डेवलपर सेटिंग्स पर। अब यहाँ पर ये रही मेरी मर्चेंट आईडी, तो मैं इसे कॉपी करूंगा और यहाँ पर पेस्ट करूंगा। सॉल्ट की के लिए हम यहाँ पर शो की पर क्लिक करेंगे, एपीआई की को कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट करेंगे। अगर आप नोटिस करोगे तो ये रही इंडेक्स आईडी। जैसे मैं प्रोसीड करूंगा तो जो हमारा फोन पे है वो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा हमारे Shopify स्टोर से। अब सिंपली इसे एक्टिवेट कर लीजिए, तो फोन पे हमारा एक्टिवेट हो चुका है। नाउ अब एक बार चेकआउट पेज रिफ्रेश करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे हमें ऑनलाइन पेमेंट यानी फोन पे का भी ऑप्शन आ चुका है और कैश ऑन डिलीवरी का भी। नाउ अब मैं आपको चेकआउट पेज के लिए एक ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जिससे आपकी सेल्स काफी इंक्रीज हो जाएगी। उसके लिए आपको आना है एप्स पर और यहाँ सर्च करना है Releasit. ये जो प्लगइन है Releasit COD form and upsell, उस पर आपको जाना है एंड इसे जो है इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल इंस्टॉल के बाद आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है और कंटिन्यू करना है। नाउ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हो। सबसे पहले आपको नीचे आना है और इस ऐप को आपको जो है इनेबल करना है। उसके लिए आप ओपन थीम पर क्लिक कीजिए एंड लेफ्ट साइड से इस एप्लीकेशन को जो आपको इनेबल करना है और सेव कर दीजिए। नाउ हमारा ऐप जो है इनेबल हो चुका है। गाइस इस एप्लीकेशन की मदद से आप बाय नाउ बटन को चेंज कर सकते हो एंड चेकआउट पेज को। जैसे अगर आपको बाय नाउ बटन को चेंज करना है तो आपको आना है बाय बटन पर। अब यहाँ से आप जो है बटन के टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर पेस्ट करूंगा order now cash on delivery. उसके बाद आप बटन सबटाइटल भी डाल सकते हो कुछ इस तरह। यहाँ पर बटन आइकन भी है जैसे कि आप देख सकते हो। और भी काफी सारे ऑप्शन है जैसे कि आप बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हो, फॉन्ट साइज को इंक्रीज कर सकते हो, डिक्रीज कर सकते हो, बॉर्डर कलर भी चेंज कर सकते हो। आइए इसे सेव करके देखते हैं। अब अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा बटन जो है चेंज हो चुका है। नाउ जैसे कि आपको पता है जब भी हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये चेकआउट पेज पे चला जाता है, लेकिन इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद ऐसा नहीं होगा। उसके लिए आपको आना है फॉर्म डिजाइनर पर। अब यहाँ पर जो हम चेकआउट फॉर्म बनाएंगे कुछ इस तरह। सबसे पहले आपको कंट्री सिलेक्ट करना है, उसके बाद नीचे आना है। यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जैसे कि आप टेक्स्ट चेंज कर सकते हो यहाँ से। उसके अलावा अगर आपको कोई चीज नहीं चाहिए, जैसे एग्जाम्पल अगर मुझे लैंडमार्क नहीं चाहिए तो मैं उसे यहाँ से हाइड कर दूंगा।
नाउ जैसे कि आप देख सकते हैं लैंडमार्क हट चुका है। और अगर आपको कुछ एडिशनल ऐड करना है तो यहाँ से आप ऐड कर सकते हो, जैसे कि व्हाट्सएप बटन। अगर आपको इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना है तो आप बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हो। और भी आप लोग को यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जिसे आप यूज कर सकते हो। नाउ इसे सेव करते हैं, रिफ्रेश। अब अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं डायरेक्टली चेकआउट फॉर्म जो है ओपन हो चुका है। इससे आपका कन्वर्जन रेट काफी बढ़ जाएगा। अब चलते हैं सेटिंग्स पर। यहाँ पर भी आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि hide the add to cart button, hide buy now button और भी कई सारे ऑप्शन है। नाउ इसका एक और मेन फीचर है, वो है upsell and down sales. Upsell में क्या होता है, जैसे ही कस्टमर आपके प्रोडक्ट को बाय करेगा तो उसे एक और प्रोडक्ट रिकमेंड होगा कि आप ये भी बाय कर लीजिए, उसे कहते हैं अपसेल। उसे क्रिएट करने के लिए आपको कॉन्फ़िगर पर क्लिक करना है, इसे हम वन कर देंगे। एड अपसेल पर क्लिक करेंगे, नेम रखेंगे अपसेल वन, सिलेक्ट प्रोडक्ट पे जाना है, जो भी आपका प्रोडक्ट है उसे चूज करना है, जैसे कि टी शर्ट, और ऐड करना है। अब आपको जो प्रोडक्ट को अपसेल करना है उसे यहाँ से सिलेक्ट कीजिए, जैसे कि मैं शूज अपसेल करूंगा, ऐड। नाउ अगर आपको कोई डिस्काउंट देना है तो आप डिस्काउंट भी दे सकते हो, जैसे कि 50%। बाकी आप यहाँ से कलर, बटन का टेक्स्ट, बटन का एनिमेशन, सारी चीजें चेंज कर सकते हो। नाउ इसे सेव करते हैं एंड अगेन आपको सेव करना है। नाउ चेक करते हैं, जैसे ही मैं बाय नाउ पे क्लिक करूंगा एंड कंप्लीट ऑर्डर पे जाऊंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक अपसेल आ गया कि 50% डिस्काउंट पे आप हमारा शूज भी परचेस कर सकते हो। अब जैसे ही एड टू माय ऑर्डर पे क्लिक करूंगा तो ये दोनों ही प्रोडक्ट ऑर्डर हो जाएंगे। नाउ इसका last feature quantity offers. Now अगर आपको क्वांटिटी में ऑफर्स देना है तो आपको जाना है एड ऑफर पर, यहाँ पे प्रोडक्ट सिलेक्ट करना है। जैसे मैं दोनों प्रोडक्ट सिलेक्ट करूंगा एड, तो जब भी कस्टमर आपके चेकआउट फॉर्म पे जाएगा तो उसे जो है फॉर्म में सबसे पहले ही ऊपर मल्टीपल प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे जिसे वो परचेस कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए बाय वन आइटम जो कि सिक्स नाइनटी नाइन का है, लेकिन वहीं पर अगर आप दो लोगे तो ये आपको हजार रुपए में पड़ेगा। इसी तरह आप मल्टीपल ऑफर ऐड कर सकते हो, जैसे कि buy five items to get fifty percent off. Quantity को हम फाइव कर देंगे। नाउ आप देख सकते हैं ढाई हजार में पांच प्रोडक्ट। बाकी आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हो यहाँ से। अब इसे सेव करते हैं। नाउ अगेन ट्राई करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें मल्टीपल ऑफर्स आ चुके हैं। इससे कस्टमर हो सकता है जहां पर एक खरीदने वाला होगा वो आपसे पांच खरीद लेगा। अब बात करते हैं प्राइसिंग की, तो इंडिया में आपको फ्री प्लान भी मिलता है जहां पर आपको sixty to hundred orders per month free मिलते हैं। लेकिन अगर आप मेरी लिंक से बाय करोगे तो आपको 120 ऑर्डर्स फर्स्ट टू मंथ्स के लिए बिल्कुल फ्री में मिलेगा। सो Releasit COD फॉर्म की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाइए और इसे इंस्टॉल कीजिए। नाउ अब मैं आपको एक और एप्लीकेशन बताऊंगा जहां पर आपको मेटा फील्ड्स में काफी हेल्प होगी। उसके लिए आपको आना है एप्स पर और यहाँ सर्च करना है एक्सेंचुएट। सर्च कीजिए, इस वाले एप्लीकेशन को आपको जो है इंस्टॉल करना, install and install. Okay, so हम आ चुके हैं एक्सेंचुएट के डैशबोर्ड पे। अब देखो जिन्हें मेटा फील्ड्स ऐड करना है अपने प्रोडक्ट्स पे तो उन्हें आना है एक्सेंचुएट एप्लीकेशन पे और यहाँ मेटा ऑब्जेक्ट्स पर क्लिक करना है। देन क्लिक कीजिए ऐड मेटा ऑब्जेक्ट पर। अब यहाँ पर आप जो भी मेटा ऑब्जेक्ट क्रिएट करना चाहते हो उसकी डिटेल डालिए, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट दो एक्स्ट्रा फीचर और है। उसके लिए आपको आना है ऑनलाइन स्टोर पर, कस्टमाइज पर क्लिक करना है, प्रोडक्ट पे जाना है यहाँ से। नाउ सबसे पहले फीचर के लिए आपको प्लस बटन पर क्लिक करना है, सेक्शन और एप्स में आने के बाद आपको स्टिकी प्रोमो बार को सिलेक्ट करना है। नाउ जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक प्रोमो बार आ चुका है जिसे आप राइट साइड से एडिट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखूंगा here is the discounted products, कुछ इस तरह। बटन के टेक्स्ट को आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, क्लिक here, उसके कलर को भी आप चेंज कर सकते हो। एंड अगर लिंक को चेंज करना है तो यहाँ से आप कोई भी लिंक अपलोड कर सकते हो। जैसे कि मैं प्रोडक्ट सेलेक्ट करूंगा, ऑल प्रोडक्ट्स, और इसे सेव करता हूँ। आइए इसे रिफ्रेश करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है एक प्रोमो बार आ चुका है। जैसे ही मैं क्लिक here पर जाऊंगा तो ये ऑल प्रोडक्ट्स पे आ जाएगा। फिलहाल इसे रिमूव करते हैं। इसका जो दूसरा फीचर है उसके लिए हम एंड में यहाँ पर एड सेक्शन पे जाएंगे ऐप्स पर जाएंगे और एसईओ कीवर्ड्स इसे सिलेक्ट करेंगे। तो अगर आप एसईओ करना चाहते हो तो आप यहाँ पर मल्टीपल कीवर्ड्स ऐड कर सकते हो। जैसे राइट साइड में ऑप्शन है टाइटल का, सोर्स में आप कीवर्ड्स ऐड कर सकते हो जैसे कि T shirt, shoes, print on demand. तो कुछ इस तरह के टैग्स जो है क्रिएट हो जाएंगे। आप सिंपली इसे सेव कर दीजिए। नाउ जैसे कि आप देख सकते हैं टैग्स यहाँ पर बन के जो है आ गए हैं। देखो गाइस, Shopify के प्रोडक्ट्स में जो एडिशनल डिटेल्स होती है ना वो मेटा फील्ड्स की मदद से ही होती है। तो Accentuate की मदद से आपका काम यहाँ पर काफी आसान हो जाएगा। इनका सपोर्ट सिस्टम 24/7 अवेलेबल है। कंसल्टेंट जो है आपकी हेल्प करेगा आकर, इवन वो आपको कस्टमाइजेशन में भी हेल्प करेगी। तो Accentuate की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाइए और इंस्टॉल कीजिए। Now guys, जब से आप नोटिस कर रहे होगे कि अभी तक हमने जो है डोमेन ही कनेक्ट नहीं किए, जब से हम जो है टेम्परेरी डोमेन यूज कर रहे हैं, तो आइए अब डोमेन कनेक्ट करते हैं। देखो सबसे पहले डोमेन कनेक्ट करने के लिए आपको डोमेन को परचेस करना होगा। अब डोमेन हम बाय करेंगे Namecheap डॉट कॉम से। तो Namecheap डॉट कॉम की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक के थ्रू डोमेन परचेस करते हो तो आपको मेरी तरफ से print On Demand की डिजाइन बिल्कुल फ्री में मिलेगी। उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। मैंने आपसे कहा था कि पूरा वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा कि डिजाइन आपको कहां और कैसे मिलेगी। तो मेरा ऑलरेडी Namecheap पे साइन अप है, तो आइए मैं साइन इन कर लेता हूँ। अब जैसे आप Namecheap पे साइन इन करोगे तो यहाँ पर आपको सर्च डोमेन का ऑप्शन आएगा। आप यहाँ पर कोई भी अपना डोमेन सर्च कीजिए जो भी आपको चाहिए। जैसा मैं Ejaz Ahmed सर्च करता हूँ और एंटर करता हूँ तो यहाँ पर Ejaz Ahmed को लेकर काफी सारे डोमेन्स मेरे पास आ जाएंगे। आप जो भी लेना चाहो डॉट कॉम डॉट इन आप ले सकते हो। फिलहाल के लिए मैं कोई सस्ता सा डोमेन बाय करूंगा because मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए करूंगा। तो ये वन पॉइंट एटी डॉलर का मैं ले लूंगा। एड टू कार्ट, चेकआउट पर आपको क्लिक करना है। ऑटो रिन्यू आप बंद कर दीजिए, वरना एक साल बाद ऑटोमेटिकली वो आपके बैंक अकाउंट से पैसे काट लेगा और डोमेन रिन्यू हो जाएगा। Now confirm order पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको पेमेंट डिटेल डालना है, then continue and then pay now. Okay, so मैंने पे कर दिया हूँ। Now finally हमारा डोमेन परचेस हो चुका है। अब जैसे ही आप डोमेन परचेस करोगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पर मैनेज का ऑप्शन आएगा डोमेन के आगे, आप उस पर क्लिक कीजिए। अब आ जाइए Shopify पे। यहाँ पर आपको आना है सेटिंग्स पर, डोमेन्स पर क्लिक करना है, कनेक्ट एग्जिस्टिंग डोमेन यहाँ पर, और जो भी आपने डोमेन लिए हो, जैसे कि मैंने लिया हूँ Ejaz Ahmed डॉट लॉल, ठीक है, इसे आपको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट करना है। नेक्स्ट करते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा फॉलो सेटिंग इंस्ट्रक्शंस, उस पर आपको क्लिक करना है। Then Namecheap पर आप क्लिक कीजिए। जैसा स्टेप यहाँ पर बताया गया है उसे फॉलो कीजिए। जैसे सबसे पहले हमें जाना है एडवांस डीएनएस पर, उसके बाद चूज डीएनएस टेम्पलेट पर क्लिक करके Shopify पे क्लिक करना है, देन सेव पर क्लिक कीजिए, कंटिन्यू। जैसे ही आप ये करोगे आपका डोमेन जो है आपके Shopify स्टोर से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। नाउ Shopify पे आने के बाद आपको वेरीफाई कनेक्शन पर क्लिक करना है। नाउ जैसे आप वेरीफाई कनेक्शन पे क्लिक करोगे तो हो सकता है आपको इस तरह का जो है एक और एक एरर आएगा, टीएक्सटी रिकॉर्ड। अगर ये एरर नहीं आता है, कोई और आता है, जैसे कि वापस से कहता है कि आपका ए रिकॉर्ड और सी नेम रिकॉर्ड में एरर है, तो आपको क्या करना है, आपको इन दोनों को जो है डिलीट करना है, ठीक है, यहाँ से। और सेम एज it is ये जो नंबर दिए गए हैं, जैसे ए रिकॉर्ड उसका होस्ट उसकी वैल्यू, सी नेम रिकॉर्ड उसकी होस्ट उसकी वैल्यू, इसे आप कॉपी करके रख लीजिए, या तो आपको यहाँ पर भी जो है मिल जाएगा वो, ठीक है। आपको क्या करना है, इन दोनों को डिलीट करके अगेन सेम वही बनाना है। ऐड न्यू रिकॉर्ड पे जाके ए रिकॉर्ड सिलेक्ट कीजिए तो आपका ए रिकॉर्ड बन जाएगा। नीचे आके सी नेम रिकॉर्ड ऐड कीजिए तो आपका सी नेम रिकॉर्ड बन जाएगा। अगेन आप वेरीफाई कनेक्शन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो फिर आपको ये वाला एरर शो करेगा टीएक्सटी रिकॉर्ड। तो आपको क्या करना है, इसके नेम को आपको कॉपी करना है, नेम चिप पर आके ऐड न्यू रिकॉर्ड पर क्लिक कीजिए, टीएक्सटी रिकॉर्ड सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर होस्ट पे उसे पेस्ट कीजिए। नाउ रही बात वैल्यू की, तो अगेन आप आइए रिक्वायर्ड वैल्यू, इसे आप कॉपी कीजिए और यहाँ पर पेस्ट कीजिए।
डन। नाउ अब एक बार अगेन वेरीफाई कनेक्शन पर क्लिक करके देखते हैं। ओके, सो जैसे कि गाइस आप लोग देख सकते हैं हमारा डोमेन कनेक्ट हो चुका है, लेकिन इसे थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पर शो होने। एक बार रिफ्रेश करके आप देख सकते हो यहाँ पर 48 आवर्स तक के टाइम दिखा रहा है, ये आधे घंटे के अंदर हो जाता है। सो गाइस हमारा डोमेन भी कनेक्ट हो चुका है, थोड़ी देर में वो शो होना शुरू हो जाएगा। अब चलिए चलते हैं और कनेक्ट करते हैं फेसबुक पिक्सल हमारे Shopify स्टोर से। तो उसके लिए सबसे पहले आप आ जाइए फेसबुक डॉट कॉम पर। लेफ्ट साइड में आपको सी मोर का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्लिक करना है और एड्स मैनेजर पर क्लिक करना है। अब देखिए आपको ऑलरेडी अपना एड मैनेजर सेटअप करके रखना होगा, क्योंकि ये फेसबुक एड का कोर्स नहीं है तो मैं उतनी डिटेल में नहीं जाऊंगा। मेरा ऑलरेडी एड अकाउंट सेटअप किया हुआ है, तो मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा कि फेसबुक पिक्सल कैसे कनेक्ट किया जाता है। जो लोग बिगिनिंग से स्टार्ट कर रहे हैं तो वो एक बार यूट्यूब पे सर्च कर ले कि फेसबुक एड अकाउंट कैसे बनाया जाता है, उसके बाद ही पिक्सल को क्रिएट कीजिए इस वीडियो को कंटिन्यू करके। तो नाउ सबसे पहले हमें फेसबुक पिक्सल कनेक्ट करना होगा एंड then उसके बाद हम उसे Shopify स्टोर से कनेक्ट करेंगे। तो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर ऑल टूल्स पर क्लिक करना है, देन इवेंट्स मैनेजर पर आपको क्लिक करना है। लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर प्लस बटन दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक कीजिए, वेब सेलेक्ट कीजिए, next, then create new data set पर क्लिक कीजिए और जो भी आपको डेटा सेट क्रिएट करना है, जैसे कि मैं भी फिलहाल Shopify लिख देता हूँ, आप कोई भी नाम डालिए और क्रिएट कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर Shopify का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके नेक्स्ट कीजिए। नाउ अब ये कह रहा है गो टू Shopify, क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे आप Shopify पे आ जाओगे। अब फेसबुक जो है हमें इस वाले प्लगइन को इंस्टॉल करने के लिए कह रहा है, फेसबुक एंड इंस्टाग्राम, तो आप उसे इंस्टॉल कर लीजिए। ओके, सो हमारा ऐप इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे आपको अपना फेसबुक अकाउंट कनेक्ट करना है, तो कनेक्ट अकाउंट पे आपको क्लिक करना है और कंटिन्यू एज ejaz पे क्लिक कीजिए, आपका जो भी अकाउंट हो। ओके, सो हमारा फेसबुक अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको बिजनेस पोर्टफोलियो कनेक्ट करने के लिए कहेगा, तो मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। नाउ उसके बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन आएंगे, आप मैक्सिमम सेलेक्ट कीजिए, देन सेव कीजिए। उसके बाद आपको डेटा सेट कनेक्ट करना है, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ आपको वही करना है। तो Shopify डेटा सेट अभी हमने बनाए थे, उसे कनेक्ट कर लीजिए, टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री कीजिए और सबमिट कीजिए। तो हमारा पिक्सल जो है अभी कनेक्ट हो रहा है। ओके, सो फाइनली गाइस हमारा पिक्सल कनेक्ट हो चुका है। अगर आप सेटिंग्स पे आओगे तो आप देख सकते हैं सारी चीजें कनेक्ट हो चुकी है। अगर आपको इसे चेक करना है तो अगेन आ जाइए इवेंट मैनेजर पे, यानी कि फेसबुक पे, नेक्स्ट कीजिए। अब यहाँ पर आपको अपना डोमेन डालना है। हमारा डोमेन कनेक्ट तो हो चुका है लेकिन एसएसएल नहीं हुआ है, तो ये कुछ टाइम बाद आपको करना है जब एसएसएल भी कनेक्ट हो जाए। चलिए एक बार इस डोमेन को टेस्ट करते हैं। तो हम आ जाएंगे अगले टैब पे, Ejaz Ahmed dot L O L enter करते हैं। ओके, सो हमारा डोमेन काम करना शुरू कर दिया है गाइस। अब सिंपली आप इस डोमेन को कॉपी कीजिए, फेसबुक पर आइए, नेक्स्ट कीजिए। अब यहाँ पर आपका जो भी डोमेन है उसे पेस्ट कीजिए। सेंड टेस्ट ट्रैफिक पे आपको क्लिक करना है, इससे पता चल जाएगा कि आपका पिक्सल जो है वो कनेक्ट हुआ है या नहीं। सेंड करते हैं। नाउ अगेन पीछे आके देखते हैं कि एक्टिविटी दिखा रही है या नहीं। ओके, सो जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक्टिव दिखा रही है, यानी कि हमारा पिक्सल कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट कीजिए, then go to test event, यहाँ पर सेकंड वाला इस पर आपको क्लिक करना है और अगेन एक बार आपको अपनी वेबसाइट डालनी है, Ejaz Ahmed dot L O L, open website. थोड़ा आपको स्क्रॉल करना है, जैसे कि बाय नाउ पे आप क्लिक कीजिए, प्रोडक्ट पे जाइए, एड टू कार्ट पे जाइए और फिर यहाँ पर आके देखिए तो देखो सारी चीजें ऑटोमेटिकली आने लग रही है, यानी कि हमारा पिक्सल कनेक्ट हो चुका है सक्सेसफुली। अब गाइस यहाँ पर मैं आपको एक चीज बता दूं, अगर आपको पिक्सल कनेक्ट करने में कोई इशू आता है, यानी कि आपका अकाउंट जो है Shopify से कनेक्ट नहीं हो रहा है, पिक्सल कनेक्ट नहीं हो रहा है या जो भी एक्स वाई जेड, तो आप मेरे इस वाले वीडियो में मैं टाइमिंग यहाँ पर डाल रहा हूँ, ये टाइम से लेके ये टाइम तक आप वीडियो चेक कर लेना, जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है वो सॉल्व हो जाएगी। इस टाइम मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कनेक्ट करने में, ये डायरेक्टली कनेक्ट हो गया। एनीवेज गाइस हमारी मैक्सिमम चीजें कंप्लीट हो चुकी है Shopify स्टोर की। अब सिर्फ एक चीज रह गई है और वो है ईमेल मार्केटिंग सेटअप। देखो ईमेल मार्केटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप ईमेल मार्केटिंग अपने स्टोर में सेटअप करोगे तो इससे आपकी सेल्स काफी इंक्रीज हो जाएगी। सो गाइस ईमेल मार्केटिंग के लिए हम यूज करने वाले हैं ओमनीसेंड का, जो कि बेस्ट टूल है Shopify में ईमेल मार्केटिंग के लिए। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जैसे आप omnisend.com पे आओगे तो यहाँ पर आपको स्टार्ट फ्री पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा साइन अप विद Shopify, उस पर आप क्लिक कीजिए और इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। देन इंस्टॉल. जैसे आप इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पर ये साइन अप करने के लिए कहेगा, जैसे कि ये रहा मेरा ईमेल, आइए पासवर्ड, नेम सब डाल देते हैं। यहाँ पर आप Shopify ईमेल सेलेक्ट कर लीजिए या जो भी आपको करना है। देन गेट स्टार्टेड पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप अपना लोगो अपलोड कर दीजिए, जैसे कि मैं एक लोगो अपलोड कर देता हूँ, अपलोड, ठीक है, मैंने ये वाला अपलोड किया हूँ, इसे सिलेक्ट करते हैं और सेव करते हैं। नाउ जैसे आप इसके डैशबोर्ड पे आओगे तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे जो कि अभी हम देखने वाले हैं, लेकिन ये स्टेप वाइज हमें कंप्लीट करने के लिए कह रहे हैं। जैसे कि स्टेप वन पे है collect subscribers on your website. जैसे कोई भी कस्टमर आपकी वेबसाइट पे आता है, यानी कि आपके स्टोर पे आता है, तो वहां पर जो है एक पॉपअप आएगा जहां पर आपका कस्टमर ईमेल डालेगा और जैसे वो ईमेल डालेगा आपको वो ईमेल मिल जाएगा। इससे क्या होगा, आपके पास आपके कस्टमर का डेटा आ रहा है, जिसके बाद आप उसे रिटारगेट कर सकते हो। तो collect subscribers on your website, आइए इसके फॉर्म को कंप्लीट करते हैं। तो लॉन्च साइन अप फॉर्म पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का पॉपअप आएगा। अगर आपको चेंज करना है, कलर वगैरह ऐड करना है तो आप वो भी कर सकते हो। जैसे कि सबसे पहले है get ten percent off your first order, इस पे आपको क्लिक करना है। और अगर आपको चेंज करना है, जैसे कि परचेज लिखना है, तो आप वो भी लिख सकते हो, लेकिन फिलहाल के लिए हम ऑर्डर ही लिखेंगे। राइट साइड में आप यहाँ से काफी कुछ लेआउट, टेक्स्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। जैसे कि टेक्स्ट स्टाइल आप स्मॉल या मीडियम कर सकते हो, हम मीडियम ही रखेंगे। उसके बाद आप यहाँ से साइज इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो, जैसे कि अभी 34 पे है, आइए हम इसे 30 पे कर देते हैं। लाइन हाइट भी है यहाँ पर, अगर आपको टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो आप वो भी कर सकते हो, हम ब्लैक ही रखेंगे। उसके बाद चलते हैं लेआउट पे। अगर आपको बैकग्राउंड कलर चेंज करना है तो आप बैकग्राउंड कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हो, हम व्हाइट ही रखेंगे। लेफ्ट साइड में आपको और भी कई सारे ऑप्शन आएंगे, जैसे कि अगर आपको फोन नंबर भी चाहिए तो आप फोन नंबर भी यहाँ से कलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल हम इसे रिमूव कर देते हैं। यहाँ पे रेडियो बटन भी है, चेक बॉक्स भी है, तो जो भी आप ऐड करना चाहो वो ऐड कर सकते हो। फिलहाल हम ईमेल ही रखेंगे। काउंटडाउन टाइमर भी है, बटन पे क्लिक करते हैं, यहाँ से आप बटन एक्शन चेंज कर सकते हो, ठीक है। टेक्स्ट को आप चेंज कर सकते हो, जैसे कि अगर आप फिफ्टी परसेंट ऑफ दे रहे हो तो आप फिफ्टी कर दीजिए, फिलहाल हम टेन ही रखेंगे इसको। एंड नाउ इनेबल फॉर्म पे आपको क्लिक करना है। नाउ चेक करते हैं कि क्या वो फॉर्म इनेबल हुआ है या नहीं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फॉर्म इनेबल हो चुका है, लिखकर आया है गेट टेन परसेंट ऑफ। नाउ ये तो रहा स्टेप वन, नीचे स्टेप टू भी है। अगर आपको स्टेप टू पे कुछ करना है तो आप कर सकते हो, अदरवाइज हम इसे डिलीट कर देंगे। देन सीधा सक्सेस सब्सक्राइब्ड, यहाँ पर आपको ऐड ऑप्शन है, अगर आपको और स्टेप्स क्रिएट करना है तो आप यहाँ से स्टेप क्रिएट कर सकते हो, लेकिन हम इसे डिलीट कर देंगे। अपडेट करते हैं तो हमारा जो फॉर्म है वो लाइव हो चुका है। तो आइए देखते हैं कि वेबसाइट पे हमारा फॉर्म आता है या नहीं। ओके, सो ये आ चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं गेट टेन परसेंट ऑफ। यहाँ पर ईमेल डाल के चेक करते हैं एक बार, get ten percent off, thanks for sign up. तो जैसे कोई भी ईमेल डालेगा आप देख सकते हैं उसे लिखकर आएगा कि आप अपना ईमेल चेक कीजिए इनबॉक्स, आपको डिस्काउंट कोड मिल चुका है। ओके, सो हमने फॉर्म क्रिएट कर लिए है। अब चलते हैं सेकंड स्टेप पर, welcome new subscribers with an email. जो भी सब्सक्राइब करेगा, जो भी ईमेल हमें देगा, उसे ऑटोमेटिकली एक और ईमेल जाएगा। तो आइए उसका वर्क फ्लो क्रिएट करते हैं।
क्रिएट वेलकम वर्कफ्लो. अब यहाँ पर हमें तीन ऑप्शन आएंगे, 5%, 10%, 15%। यहाँ पर ये कह रहा है कि आप कितना डिस्काउंट देना चाहते हो अपने कस्टमर को। तो देखो सबसे पहले तो उसने हमें ईमेल दिया। अब जैसे वो ईमेल देगा तो यहाँ से उसे एक वेलकम ईमेल जाएगा। तो क्योंकि हमने 10% डिस्काउंट रखे थे पॉपअप पे, तो आइए 10% ही सिलेक्ट करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। अब यहाँ पर आपको एसएमएस का भी ऑप्शन आता है, लेकिन हम सिर्फ ईमेल सेलेक्ट करेंगे। स्टार्ट वर्कफ्लो पे क्लिक करना है and then show my workflow. तो आप देख सकते हैं ये हमारा वर्कफ्लो बन चुका है। अगर आपको चेक करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। तो सबसे पहला वर्कफ्लो ये है, जैसे ही कस्टमर आपके स्टोर पर आके सब्सक्राइब करता है, देखो यहाँ पर लिखा है सब्सक्राइब टू मार्केटिंग, ठीक है, ये वाला सब्सक्राइब टू मार्केटिंग। जैसे ही कस्टमर आपको ईमेल प्रोवाइड करेगा, सब्सक्राइब करेगा, तो उसके एक मिनट बाद, ठीक है, यहाँ पर आप ये मिनट बढ़ा भी सकते हो, 10 भी कर सकते हो इसे, लेकिन हम इसे एक मिनट पे ही रखेंगे। तो उसके एक मिनट बाद उसे जो है ये वाला ईमेल जाएगा। अब वो ईमेल कौन सा है, सबसे पहले सब्जेक्ट लाइन, जहां पर लिखा है वेलकम टू अकाउंट नेम, यानी हो सकता है वेलकम टू Ejaz Ahmed या print on demand स्टोर वगैरह वगैरह। उसके बाद यहाँ पर प्री हेडर है और सेंडर्स नेम है, तो सेंडर्स नेम हम लिख देंगे Ejaz Ahmed, ठीक है। हम नीचे आते हैं तो ये रहा वो ईमेल, आप यहाँ से चेंज कर सकते हो welcome to print on demand. इसी तरह आप यहाँ भी चेंज कर सकते हो, 10% है इसका, आप 50 भी कर सकते हो, लेकिन हमने 10 रखे हैं तो हम 10 ही रखेंगे। अब यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो ये रहा कार्ड डिस्काउंट, जहाँ पर डिस्काउंट जो वैल्यू है वो 10% है, आप इसे इंक्रीज कर सकते हो और भी कई सारे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे। तो एनीवेज ईमेल परफेक्ट है। लेफ्ट साइड में भी आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ईमेल बॉडी वगैरह अगर आपको यूज करना हो तो। फिलहाल मैं इसे बाय डिफॉल्ट रख के फिनिश एडिटिंग पर क्लिक करूंगा। नाउ सेम इसी तरीके से आप ट्रिगर और भी आगे जाके बना सकते हो, जैसे कि अगर आप चाहते हो कि जब भी कोई प्लेस ऑर्डर करे तो उसे भी ईमेल जाए, तो आप इस तरह का वर्कफ्लो यहाँ से बना सकते हो। क्योंकि हमारा वेलकम ईमेल तैयार हो चुका है तो आइए इसे क्लोज करते हैं। ओके, सो हमारा वेलकम ईमेल भी बन चुका है। अब हम जाएंगे रिकवर अबेंडेंट कार्ट्स पर। देखो इसमें क्या होता है, मान लो कोई कस्टमर आपके स्टोर पे आता है, वो एड टू कार्ट पर क्लिक करता है लेकिन परचेज नहीं करता और वहां से चला जाता है। तो होगा क्या कि ऑटोमेटिकली उसको एक ईमेल जाएगा डिस्काउंट वाला है जैसा भी, जहां पर लिखा होगा कि आप ये वाला प्रोडक्ट परचेज कर रहे थे लेकिन आपने परचेज नहीं किया, तो इतना इतना डिस्काउंट हम आपको दे रहे हैं, आप इसे अभी परचेज कर लीजिए। इसे कहते हैं अबेंडेंट कार्ट रिकवरी। इस ईमेल की वजह से काफी सारे ऐसे कस्टमर्स जिन्होंने परचेज नहीं किए थे, जो चले गए थे, वो अगेन ईमेल के थ्रू आते हैं और परचेज करते हैं। तो आइए इसे भी सेटअप करते हैं, लॉन्च करेंगे। अब यहाँ पर आप इसका वर्कफ्लो देख सकते हो, जैसे कोई एड टू कार्ट पर क्लिक करता है या चेकआउट तक चला जाता है तो उसके एक घंटे बाद उसको एक ईमेल जाएगा जहां पर लिखा होगा items in your cart are selling out fast. अगर वो ईमेल देख के भी कस्टमर परचेज नहीं करता है तो उसे 11 घंटे बाद अगेन एक ईमेल जाएगा उसे यू कार्ट मिसेस यू. फिर भी नहीं करता है तो 12 घंटे के बाद अगेन आएगा don't miss out on a discount of your entire cart, and finally उसे डिस्काउंट दिया जाएगा, तब जाके वो परचेस करेगा। तो डिस्काउंट जो है वो थर्ड ईमेल पे है, तो आइए थर्ड ईमेल पे 10% डिस्काउंट सेलेक्ट करते हैं, कंटिन्यू करते हैं, again only email, start workflow, show my workflow. तो देखो यहाँ पर दो वर्कफ्लो तैयार हो गए हैं। सबसे पहला कार्ट वाला है, इस पर जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको ये वर्कफ्लो समझा दिया हूँ कि जो भी एड टू कार्ट करेगा तो उसके एक घंटे बाद उसे ये वाला ईमेल जाएगा। तो देखो यहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हो, ठीक है, जो भी आपको चेंज करना हो। फिर उसके बाद जो ईमेल जाएगा उसे भी आप यहाँ से एडिट करके जो है चेंज कर सकते हो। फिर उसके ग्यारह घंटे के बाद अगेन उसे एक ईमेल जाएगा, तो आप ये ग्यारह घंटे को भी चेंज कर सकते हो टाइमिंग को, ठीक है। सेम इसी तरह बारह घंटे के बाद अगेन एक लास्ट ईमेल जाएगा जहां पर उसे जो है टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट दिया जाएगा। इसे भी आप एडिट कर सकते हो। तो ऑलरेडी सारी चीजें पूरा टेम्पलेट बना हुआ है, सिंपली आपको अपडेट करना है और पब्लिश करना है। इसे क्लोज करते हैं। सेम अबेंडेंट चेकआउट के लिए भी वही सेम पूरा प्रोसेस है। अगर कोई चेकआउट प्रोसेस स्टार्ट कर देता है लेकिन प्लेस ऑर्डर पे क्लिक नहीं करता है तो सेम उसको अगेन वही सब ईमेल जाएंगे। इसे भी अपडेट कर लीजिए और क्लोज कर लीजिए। तो हमने रिकवर कार्ट अमेंडमेंट भी जो है सेटअप कर लिए है। अब लास्ट है drive traffic to your store with an email. तो जो भी हमने सब्सक्राइबर्स कलेक्ट किए हैं ईमेल के थ्रू, उनको हम ईमेल भेज भेज के अपने स्टोर पर बुला सकते हैं। तो आइए उसका एक ईमेल कैंपेन क्रिएट कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको चार ऑप्शन आएंगे, email, SMS, push notification, A B testing. तो आइए ईमेल क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पर आपको सब्जेक्ट लाइन वगैरह डालना है, जैसे कि hurry up limited time offer, sender's name Ejaz Ahmed या आपका जो भी स्टोर नेम होगा, प्री हेडर आप डाल सकते हो जो भी आपको डालना है, और कैंपेन नेम हम रखेंगे फर्स्ट ईमेल। अब सिंपली चूज ईमेल टेम्पलेट पे आपको क्लिक करना है। अब जो भी ईमेल टेम्पलेट आपको यहाँ से पसंद आता है आप वो सिलेक्ट कर सकते हो। क्योंकि हम डिस्काउंट देंगे तो हम यही वाला सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ से आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। और जो भी आपका प्रोडक्ट है अगर आपको इसे डिलीट करना है आप इसे यहाँ से डिलीट कर सकते हो। आप यहाँ से टेस्ट ईमेल भी भेज सकते हो। एनीवेज इसे सेव करते हैं and then save and close. तो हमने सारे वर्कफ्लो क्रिएट कर लिए हैं चारों के चारों। अब एक बार कैंपेन पे जाके देखते हैं। तो हमने फर्स्ट ईमेल ये बनाया अभी जस्ट, उसके बाद ऑटोमेशन पे जाते हैं तो यहाँ पर हमने एक वेलकम ईमेल बनाया है। जब भी कोई ईमेल डालेगा उसे वेलकम ईमेल जाएगा, और अगर वो परचेज नहीं करता है तो उसे अबेंडेंट कार्ट रिकवरी का एक ईमेल जाएगा जहां पर उसे टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट दिया जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं एक ईमेल सेंड भी हुआ है, जो जस्ट अभी हमने ईमेल डाले थे वही है वो। उसके बाद फॉर्म्स पे चलते हैं। यहाँ पर हमने ये पॉपअप क्रिएट किए हैं। ऑडियंस पर चलते हैं तो टोटल चार कॉन्टैक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हैं। मैंने ही ये सब ट्राई किया हूँ। जैसे कि सबसे पहले ये वाला मैंने ईमेल डाला था, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा। तो ये सारे ईमेल जो है कलेक्ट होना स्टार्ट हो गए हैं। रिपोर्ट्स पे चलते हैं। तो फिलहाल हमने कैंपेन्स में कोई भी ईमेल नहीं भेजे कोई भी कस्टमर को, तो यहाँ पर कुछ नहीं दिखा रहा है। लेकिन अगर हम वर्क फ्लो में जाएंगे तो आप देख सकते हैं एक ईमेल सेंड हुआ है। उसी के बाद अगर हम फॉर्म पे जाएंगे तो छह व्यूज है, पांच ईमेल सबमिट हुए हैं और ये उसका सबमिट रेट है। रिव्यूज पे चलते हैं, गेट स्टार्टेड। अब यहाँ पर आप अलग से जो है रिव्यू ऐड कर सकते हो, जैसे कि ओपन shopify अगर सेटिंग करता हूं मैं तो यहाँ पर जो है रिव्यू सेक्शन ऐड हो जाएगा। सिंपली आप इसे सेव कर लीजिए। अब अगर आप देखोगे तो हमारे प्रोडक्ट पेज के एंड में यहाँ पर कस्टमर रिव्यू का ऑप्शन आ चुका है। सिंपली आपको लीव अ रिव्यू पर क्लिक करना है और जो भी आप रिव्यू टाइप करना चाहते हो, आपका कस्टमर टाइप करना चाहता है, जैसे गुड प्रोडक्ट, यहाँ पर स्टार जो भी डालेगा, उसके बाद उसका नेम और उसका ईमेल। अगर आपको फोटो ऐड करना है तो आप फोटो भी ऐड कर सकते हो। सबमिट करते हैं। नाउ अगेन आपको आना है ओमनीसेंड के डैशबोर्ड पे, रिव्यूज पर जाना है। अब यहाँ पर जस्ट मैंने जो रिव्यू पब्लिश किया वो गुड प्रोडक्ट, उसे आपको पब्लिश कर देना है। अब चेक करते हैं कि क्या वो रिव्यू लाइव हुआ है या नहीं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं रिव्यू लाइव हो चुका है। इसी तरह आप मल्टीपल रिव्यूज ऐड कर सकते हो। तो हमारा रिव्यू का तो कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर पुश नोटिफिकेशन पे अगर आप जाओगे तो इससे क्या होगा कि जैसा हमें मोबाइल में नोटिफिकेशन आती है ना, वैसे आपके स्टोर के नोटिफिकेशन आपके सब्सक्राइबर्स को आएगी, उससे विजिटर्स आपके और बढ़ेंगे। तो इसे आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, turn on. Okay, so Omnisend का सारा सेटअप हमने कर दिए है इंक्लूडिंग रिव्यूज। अब बात करूं अगर ओमनीसेंड के प्लान्स की, तो ये रहा उसका कुछ प्लान। आप जो भी प्लान के साथ जाना चाहो आप जा सकते हो, लेकिन अगर आप मेरा Coupon Code यूज करोगे ejaz तो आपको ट्वेंटी परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। तो ओमनीसेंड की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी जाइए और अपना ईमेल मार्केटिंग सेटअप रेडी कीजिए। सो गाइस, शुरुआत से हमने डिजाइन बना लिए, डिजाइन की मदद से हमने प्रोडक्ट क्रिएट कर लिए, इवन उसके बाद हमने स्टोर भी बना लिए। अब हमें जरूरत है मॉकअप्स की, तो चलिए चलते हैं उसके लिए फोर्थ स्टेप पर, how to create T shirt mockups, या आप इसे ये भी कह सकते हैं how to create mockups for print On Demand. अब देखो मॉकअप क्रिएट करने के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म जो है, जो हमेशा से मैं यूज कर रहा हूँ print On Demand के लिए, वो है Placeit डॉट नेट। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ Placeit डॉट नेट पे, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब जैसे ही आप Placeit डॉट नेट पर आओगे आपको साइन अप करना है। मैंने ऑलरेडी साइन इन कर लिया हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारे टी शर्ट, अलग अलग टाइप के मॉकअप्स है, बुक के मॉकअप्स, कोल्ड ड्रिंक्स और भी कई तरह के ग्राफिक टेम्पलेट्स है। अब हमें क्रिएट करना है हमारे टी शर्ट के लिए डिजाइन। यहाँ पे बहुत सी कैटेगरीज है जिसे आप सर्च भी कर सकते हो। अब क्योंकि हमें टी शर्ट का मॉकअप बनाना है तो हम आ जाएंगे मॉकअप्स पे। यहाँ पर भी आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि हाईलाइट्स, अपैरल, जिसमें कई तरह की कैटेगरीज है। फिर डिजिटल है, जैसे कि मैकबुक हो गया, एंड्रॉइड। प्रिंट में अगर आप जाओगे तो बिजनेस कार्ड हो गया, स्टेशनरीज, मैगजीन्स, इन सब के आपको मॉकअप्स मिलेंगे। इवन यहाँ पर print On Demand का भी ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पे टी शर्ट की कैटेगरी भी है, मग्स है, वॉल आर्ट, फोन केसेस और प्रमोशनल भी है, जैसे कि फेसबुक एड के लिए बिलबोर्ड, यानी कि आप यहाँ से एड्स भी क्रिएट कर सकते हो। फिलहाल हम हाईलाइट्स पे जाएंगे and then T shirt mockup पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काफी सारे टी शर्ट मॉकअप्स आ चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। सेकंड पेज पे देखते हैं। सो गाइस ये एक तरीके से अनलिमिटेड मैं कह सकता हूँ, आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। इवन यहाँ पर आप जेंडर सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि आपको मैन चाहिए या वुमन। अगर मैं वुमन सेलेक्ट करता हूँ तो जितनी भी वुमेन्स है उनके मॉकअप्स हमारे सामने आएंगे टी शर्ट को लेके। एज हम सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि हमें अडल्ट चाहिए, और एथनिसिटी में आप इंडियन मॉडल या एशियन मॉडल भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने इंडियन सिलेक्ट किया हूँ। जैसे कि सबसे पहला ये वाला मॉकअप है, इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर आपको एडिट करना है। लेफ्ट साइड में आपको डिजाइन का ऑप्शन मिलेगा और शर्ट कलर, अगर आपको शर्ट कलर चेंज करना है कोई भी, जैसे कि ब्लू हो गया या फिर ब्लैक हो गया, जो भी आप करना चाहते हो वो कर सकते हो। हम व्हाइट रखेंगे और ऊपर आपको डिजाइन का ऑप्शन मिलेगा, आपको डिजाइन पर क्लिक करना है और अपनी डिजाइन को यहाँ से अपलोड करना है। तो आइए जो डिजाइन हमने बनाए हैं वो अपलोड करते हैं। अब इसे इस तरह आपको सेट करना है। नीचे आप लाइव प्रीव्यू देख सकते हो। तो मैं इसे कुछ इस तरह सेट करूंगा एंड then crop पर क्लिक करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी डिजाइन जो है इस पर प्रिंट हो चुकी है। अब सिंपली आपको इसे डाउनलोड करना है। सो गाइस हमारा मॉकअप रेडी हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं हाई क्वालिटी के साथ आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको डिजाइन का भी ऑप्शन मिलता है, ठीक है, जैसे कि गेमिंग हो गया, म्यूजिक हो गया। आप यहाँ से लोगोज भी क्रिएट कर सकते हो अलग अलग टाइप के। इवन यहाँ पर वीडियोस भी अवेलेबल है, जैसे कि अगर हमें थ्री डी वीडियो चाहिए तो यहाँ पर अलग अलग टाइप के आपको वीडियोस भी मिल जाएंगे कुछ इस तरह। गेमिंग का ऑप्शन है, ब्लॉग है, मार्केटिंग है, सारे मॉकअप्स, सारे ग्राफिक्स यहाँ पर अवेलेबल है। चलिए कुछ और डिजाइन मैं बना लेता हूँ। तो यहाँ मैंने अपने डिजाइन को अपलोड कर दिया हूँ, आइए इसे डाउनलोड करते हैं। तो एक और डिजाइन हमारी बन चुकी है, इसे भी डाउनलोड कर लेते हैं और इसे भी। सो गाइस मैंने चार मॉकअप क्रिएट कर लिया हूँ। आप Placeit की मदद से बहुत सारे मॉकअप्स क्रिएट कर सकते हो। अब बात करूँ अगर मैं प्राइसिंग की, तो इसका जो अनलिमिटेड सब्सक्रिप्शन है वो दो डॉलर से स्टार्ट होता है, लेकिन मैं जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ अगर आप उसकी मदद से बाय करते हो तो ये आपको one point sixty nine dollar per month पड़ेगा। तो Placeit की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब क्योंकि हमारे मॉकअप्स क्रिएट हो चुके तो आ जाते हैं Shopify पर। अब यहाँ पर हम प्रोडक्ट्स पे जाएंगे, हमारा प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे। आपको याद होगा हमने टाइटल डाल दिए, डिस्क्रिप्शन डाल दिए, लेकिन इमेजेस डालना बाकी है, जिसकी वजह से हमारा प्रोडक्ट पेज बहुत ही गंदा दिख रहा है। तो आइए जो भी डिजाइन है उसे सबसे पहले डिलीट कर देते हैं, रिमूव। अब यहाँ पर हमने जो चार मॉकअप डाउनलोड किए हैं उसे अपलोड करेंगे। तो ये सारी इमेज मैंने सिलेक्ट कर लिया हूँ। नंबर वन पे हम ये इमेज रखेंगे, नंबर टू पे ये, नंबर थ्री और नंबर फोर। हम इसकी कैटेगरी बना देंगे। चलिए इसे सेव कर लेते हैं। अब देखते हैं कि हमारा प्रोडक्ट पेज कैसा दिख रहा है। Now guys आप लोग देख सकते हैं सिर्फ इमेज चेंज होने से हमारा प्रोडक्ट पेज काफी अच्छा दिखने लगा है। तो ये रही पहली इमेज, दूसरी, तीसरी और चौथी काफी हाई क्वालिटी की इमेजेस है। एक और चीज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जो इमेजेस है ना उसे आप क्रॉप कर लेना। जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो क्रॉप का ऑप्शन आएगा, क्रॉप पर जाइए और जो स्क्वायर है उसे सिलेक्ट करके कुछ इस तरह सेव कर दीजिए, सेव। इसी तरह आपको सेकंड इमेज भी क्रॉप करना है, स्क्वायर अप्लाई। सो गाइस मैंने सारी इमेजेस क्रॉप कर लिया हूँ। अब एक बार मैं आपको मोबाइल में दिखाता हूँ कि हमारी वेबसाइट, हमारा स्टोर कैसा लग रहा है। सो गाइस मैं आ चुका हूँ अपने स्टोर पे, जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा हमारा बैनर, ठीक है, बाय नाउ का बटन है, ये रहा हमारा वीडियो, फोटो, उसके बाद हमारा प्रोडक्ट एंड लास्ट में एफएक्यू। लेफ्ट साइड में मेन्यू बार का ऑप्शन मिलता है जहां पर हमें तीन ऑप्शन मिलेंगे, होम, कॉन्टैक्ट, प्रोडक्ट्स। अगर कॉन्टैक्ट पे जाता हूँ तो कॉन्टैक्ट फॉर्म ओपन हो जाएगा और अगर प्रोडक्ट्स पे जाते हैं तो प्रोडक्ट पेज जो है ओपन हो जाएगा। आइए प्रोडक्ट पेज पे जाते हैं तो हमारा जो प्रोडक्ट पेज है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। ये हमने हाई क्वालिटी की इमेजेस जो है यहाँ पर अपलोड किए थे। नीचे कुछ इस तरह का है बाय नाउ बटन, ठीक है। ये रहा एफएक्यू, ये रहे रिव्यूज, दैट्स इट. और यहाँ नीचे भी जो एक बाय नाउ बटन आ चुका है। आइए एक बार बाय नाउ करके देखते हैं। नाम और नंबर डाल देता हूँ। सो मैंने डिटेल फिल कर दिया हूँ, कंप्लीट ऑर्डर पर क्लिक करते हैं। ओके, सो हमने बाय कर लिए। जैसे कोई भी कस्टमर बाय करेगा तो आपको इस तरीके से जो है ऑर्डर का ईमेल आएगा। एक बार डेस्कटॉप पे स्टोर देखते हैं तो हमारा स्टोर जो है कुछ इस तरह का दिख रहा है। प्रोडक्ट पे चलते हैं, ये रहा हमारा प्रोडक्ट पेज एंड ये रहा चेकआउट। एक बार मैं आपको जो मेरा मेन स्टोर है उसका होम पेज बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये रहा उसका होम पेज, ये रहा ऑल प्रोडक्ट का पेज जहां पर मल्टीपल टी शर्ट ऐड है, आप देख सकते हो, एंड ये रहा प्रोडक्ट पेज। एक चीज आपको ध्यान में रखना है, यहाँ से आपको टैक्स हटा देना है। जब आप प्राइसिंग पे जाओगे कोई भी साइज पे तो चार्ज टैक्स जो है अगर आपको रखना है तो आप रख सकते हो, अदरवाइज आप हटा सकते हो, सेव। वरना उससे होगा क्या कि मान लो अगर आपका 500 का प्रोडक्ट है तो वो आपको 550, 540 ऐसा कुछ दिखाएगा, तो हो सकता है कस्टमर उसकी वजह से परचेज ना करे। नाउ गाइस हमारे दो स्टेप बाकी रह गए हैं, पहला एड्स को क्रिएट करना या डाउनलोड करना और दूसरा facebook ads की मदद से एड्स को रन करना। तो सबसे पहले पर चलते हैं how to find ads for print on demand. अब देखो चाहे वो बात हो विनिंग प्रोडक्ट्स की या एड्स को डाउनलोड करने की, हमेशा से मैं आपको रिकमेंड करता हूं माइनिया, क्योंकि एक ऐसा टूल है जहां पर आपको विनिंग प्रोडक्ट भी मिल जाते हैं, आप हाई क्वालिटी में एड्स को डाउनलोड कर सकते हो, इवन उसका डेटा भी देख सकते हो। तो मैं आ चुका हूं माइनिया के डैशबोर्ड पे, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर आके आपको साइन अप करना है। जैसे आप यहाँ पर आओगे सबसे पहले पर आपको दिखाई देगा top hundred winning products to sell on Facebook. अब चाहे आप print on demand कर रहे हो ड्रॉप शिपिंग, जैसे आप इस पर जाओगे आपको यहाँ पर काफी सारे विनिंग प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे टी शर्ट भी है। सेम इसी तरह टिकटॉक पे भी आपको 100 विनिंग प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे जो अभी टिकटॉक पर वायरल चल रहे हैं और लोग उसे परचेस कर रहे हैं। इसी तरह शॉप्स है, पिंटरेस्ट है, आपको यहाँ पर पिंटरेस्ट में भी काफी सारे विनिंग प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। यहाँ डेली 10 विनिंग प्रोडक्ट्स भी जो है अपडेट होते हैं। आज के दिन जो है ये 10 प्रोडक्ट ट्रेंडिंग पर है। अब चलते हैं एड्स पर और print on demand के लिए एड्स को डाउनलोड करते हैं। तो यहाँ हम सर्च करेंगे टी शर्ट, तो देखो यहाँ पर काफी सारे टी शर्ट्स आ चुके हैं, उनकी डिजाइन आ चुकी है, जैसे कि ये, ये एक और डिजाइन। तो यहाँ से आपको काफी सारी एड्स, काफी सारी डिजाइन मिल जाएगी। लेफ्ट साइड में आपको फिल्टर के ऑप्शन भी मिल जाएंगे, जैसे कि आप कंट्री भी सिलेक्ट कर सकते हो, इंडिया।
सेम आप इसी तरीके से ईयू स्पाई में भी जाके कर सकते हो। अब चलते हैं पिंटरेस्ट पर। यहाँ पे अगर मैं सर्च करूंगा टी शर्ट, ये सारी पिंटरेस्ट पे एड्स अभी रन हो रही है। अब चलते हैं टिकटॉक पर। यहाँ भी अगर मैं टी शर्ट टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हैं टिकटॉक पे भी काफी सारे लोग टी शर्ट सेल कर रहे हैं। अब मान लो कि अगर आपको कोई एड को डाउनलोड करना है या उसका डेटा देखना है, जैसे कि अगर मुझे ये एड पसंद आती है तो मैं इस पर क्लिक करूंगा और उसे यहाँ से डाउनलोड कर लूंगा। सिर्फ यही नहीं, अगर आप सी मोर पे क्लिक करोगे तो यहाँ उसकी शॉप की लिंक आप देख सकते हैं मिल जाएगी। सिर्फ यही नहीं, उससे रिलेटेड आपको सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। इवन उसी प्रोडक्ट को लेके सारे कॉम्पिटिटर भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। कई सारे प्रोडक्ट में जो है आपको ऑडियंस का डेटा भी मिल जाएगा। अगर आपको डायरेक्टली इस प्रोडक्ट को अपने Shopify स्टोर में ऐड करना है तो आप जनरेट फॉर Shopify पे क्लिक करके इस प्रोडक्ट को अपने स्टोर पे ऐड कर सकते हो। अब चलते हैं शॉप्स पर। यहाँ पर काफी सारी शॉप्स को आप रेफर कर सकते हो। प्रोडक्ट्स पे चलते हैं। यहाँ पर काफी सारे विनिंग प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे आपको ड्रॉप शिपिंग को लेके, print On Demand को लेके या ई कॉमर्स को लेके। टिकटॉक प्रोडक्ट्स भी है जैसे कि आप देख सकते हैं। अब चलते हैं इन्फ्लुएंसर्स पर। अगर आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग करना चाहते हो, इन्फ्लुएंसर से अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करवाना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। इसका बेस्ट फीचर है मैजिक सर्च, जहां पर तीन ऑप्शन है। क्रिएटिव फाइंडर, जो भी आपका प्रोडक्ट है उसकी इमेज आपको यहाँ पर अपलोड करना है तो उससे सिमिलर जितने भी प्रोडक्ट्स है वो यहाँ पर शो होना शुरू हो जाएंगे। जैसे कि मैं शूज की इमेज अपलोड करूंगा ना, जैसे कि आप देख सकते हैं उससे रिलेटेड जितने भी शूज है वो सारे हमारे सामने आ गए। सेम इसी तरह आप कॉम्पिटिटर रिसर्च भी कर सकते हो और मैजिक सर्च पे आप जाओगे तो यहाँ आप नाम से भी सर्च कर सकते हो और इमेज से भी। एंड इसका फाइनल है सक्सेस रडार, जहां पर भी आपको काफी सारे विनिंग प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। अब देखो गाइस, वैसे तो माइनिया आप फ्री में यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आपको पेड सब्सक्रिप्शन चाहिए एक्स्ट्रा फीचर के लिए तो ये उसके कुछ प्लान्स है। तो माइनिया की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप मेरा Coupon Code यूज करोगे EJAZPROMO तो आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप माइनिया का यूज करके winning T shirt design find करो और उसी के एड्स को डाउनलोड करके Facebook ads पर रन करो, या अगर आप ऐसी डिजाइन यूज कर रहे हो जो माइनिया पे आपको नहीं मिल रही है तो आपने जो Placeit पर मॉकअप बनाए हो ना, सिंपली उसे ही एड्स के तौर पर यूज करो। जैसा हमने ये चार मॉकअप बनाए हैं तो हम चारों को ही जो है एड में अपलोड करेंगे। इसमें भी आपको काफी अच्छा रिस्पॉन्स आएगा। लास्ट टाइम जो हमने चैलेंज किए थे print On Demand का, जिसपे हमें क्रेजी रिस्पॉन्स आया था, वहां पर भी हमने इमेज एड्स का ही यूज किए थे। नाउ चलिए गाइस चलते हैं लास्ट स्टेप पर, how to run Facebook ads for print on demand. Now अब मैं आपको बताऊंगा कि print On Demand के लिए Facebook ads को कैसे रन किया जाता है। अब फिर से वही बात मैं करूंगा, अगर आपका फेसबुक एड अकाउंट नहीं है तो यूट्यूब से आप सीख लीजिए और अपना एक फेसबुक एड अकाउंट बना लीजिए। उसके बाद आप पिक्सल कनेक्ट कर लेना, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी इस कोर्स में बताया, और उसके बाद ही आप कैंपेन क्रिएट करना, जो अभी मैं आपको बताऊंगा। तो देखो कैंपेन कैसे क्रिएट करते हैं। जैसे ही आप फेसबुक के एड मैनेजर पर आओगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्रिएट का, आपको उस पर क्लिक करना है। अब क्योंकि हम print On Demand कर रहे हैं, यानी कि टी शर्ट सेल कर रहे हैं, मग सेल कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो हमारा कैंपेन ऑब्जेक्टिव होना चाहिए ना, वो सेल्स होना चाहिए, because हमें सेल्स चाहिए। तो सेल्स पे आपको क्लिक करके कंटिन्यू करना है। नाउ देखो यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं, एक होता है एडवांटेज शॉपिंग कैंपेन और एक होता है मैनुअल। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप दोनों ही ट्राई करना। एडवांटेज प्लस क्या है, एक तरीके से एआई कैंपेन आप इसे कह सकते हो। कई बार ये क्रेजी रिस्पॉन्स देता है जो आपको मैनुअल में भी नहीं मिलेगा। तो दोनों ही मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप एआई कैंपेन यूज कर रहे हो तो आपको कंटिन्यू करना है। अब यहाँ पर आपको क्या क्या ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहला तो कैंपेन का नेम, जो कि आप कुछ भी रख सकते हो, जैसे कि print On demand, ठीक है। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर आपको वेबसाइट सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब जो भी आपने पिक्सल कनेक्ट किए थे उस पिक्सल को यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। फिलहाल मैंने जो पिक्सल बनाया था वो दूसरे अकाउंट में बनाया था, तो मैं अभी के लिए ये वाला पिक्सल सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड then उसके बाद कन्वर्जन इवेंट में आपको परचेस सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, इससे आप फेसबुक को पता रहे कि जो कैंपेन मैं रन कर रहा हूँ उसमें मैंने जो पिक्सल डाला हूँ वो पिक्सल कनेक्ट है मेरे स्टोर से और मुझे जो है परचेस डेटा चाहिए। अब नीचे आते हैं ऑडियंस लोकेशन। अब आप जहां पर भी print On Demand कर रहे हैं, जहां पर भी सेल कर रहे हो, उस कंट्री को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। जैसे ऑलरेडी यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट है तो मैं इसे वही रखूंगा, लेकिन अगर आप यूनाइटेड स्टेट्स कर रहे हो तो आप इस तरह यूनाइटेड स्टेट्स भी सिलेक्ट कर सकते हो। नीचे चलते हैं डेली बजट। अब डेली बजट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एटलीस्ट 300 से 500 तक तो रखो। अगर आप 50 से 100 रुपए रख रहे हो तो कुछ मतलब नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि आप डेली जो है 300 रुपए स्पेंड करोगे एडवर्टाइजिंग में। नीचे आते हैं, नेक्स्ट करना है। अब हम यहाँ पर मेन एड क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एड वन, ठीक है। अब जो भी आपने फेसबुक पेज बनाए हो अपने ब्रांड का, जैसा मेरे स्टोर का नाम है शॉपिंग क्लाउड, तो उसका मैंने एक स्टोर यहाँ पर बना के रखा हूँ शॉपिंग क्लाउड, तो मैं वो सिलेक्ट कर लूंगा। तो आपको अपना पेज सिलेक्ट करना है जिस पर आप एड रन करना चाहते हो। नीचे आना है मैनुअल अपलोड। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पे आप फ्लेक्सिबल सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। ये काफी अच्छा काम कर रहा है आजकल। आप सिंगल इमेज भी सिलेक्ट कर सकते हो जहां पर आप सिंगल इमेज डालोगे या सिंगल वीडियो डालोगे, लेकिन फिलहाल के लिए हम फ्लेक्सिबल यूज करेंगे। इसे आप डिसेबल कर दीजिए। फ्लेक्सिबल में क्या होगा कि आप एक साथ जो है एड्स डाल दोगे, यानी कि बहुत सारी इमेजेस या बहुत सारे वीडियोस। आप फेसबुक को जो इमेज या जो वीडियो ऐसा लग रहा है परफॉर्म कर रही है, फेसबुक उसे ही ऑप्टिमाइज करेगा, बाकी सब पे स्पेंड करना बंद कर देगा। तो फ्लेक्सिबल सबसे बेस्ट ऑप्शन लगा मुझे अभी तक के। नीचे आते हैं, अब एड मीडिया पर आपको जाना है, एड इमेजेस पे जाएंगे, अपलोड पे जाएंगे और जो भी हमने मॉकअप बनाए हैं उसे हम सिलेक्ट कर लेंगे। सो मैंने चारों ही इमेज अपलोड कर दिया हूँ, इसे कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने एड्स में जो मॉकअप यूज किए हैं वो कुछ इस तरह दिख रहे हैं। ध्यान में रखिए अगर पॉसिबल हो तो कैनवा से जो है सारी इमेज को क्रॉप कर लेना, ताकि इस तरह जो इमेज कट रही है वो ना कटे। तो हमने इमेज तो अपलोड कर दिए। अब रही बात प्राइमरी टेक्स्ट की, तो यहाँ पर आपको जो है अपने टी शर्ट की थोड़ी बहुत डिटेल लिखना है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप चैट जीपीटी का यूज कीजिए। जैसे कि मैं आ चुका हूँ चैट जीपीटी पे, यहाँ पर मैं एक फाइल अपलोड करूंगा इस वाले टी शर्ट की। जो भी आपने मॉकअप बनाया है वो यहाँ पर अपलोड कीजिए। यहाँ पर मैंने लिखा हूँ write a Facebook ad copy with emojis for this dog lover T shirt. Enter करते हैं तो देखो चैट जीपीटी ने जो है प्राइमरी टेक्स्ट हमें बनाकर दे दिया है। सिंपली से आपको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट करना है। हेडलाइन में आप लोग लिख सकते हो लिमिटेड टाइम ऑफर या कैश ऑन डिलीवरी, या आप इसे डिस्क्रिप्शन में डालिए और यहाँ पर लिखिए सीओडी प्लस फ्री शिपिंग। इससे लोग काफी अट्रैक्ट होते हैं। नीचे आते हैं, अब यहाँ पर आपको अपने पेज का यूआरएल डालना है, यानी अपने स्टोर का। तो हम आ जाएंगे अपनी वेबसाइट पर, प्रोडक्ट्स पे जाएंगे, प्रोडक्ट्स पे अगेन, एंड इस वाली लिंक को जो है हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। एक बार आप प्रीव्यू यूआरएल करके जरूर चेक करना कि आपकी लिंक काम कर रही है या नहीं। डिस्प्ले लिंक पे भी आप Ejaz Ahmed dot L O L या जो भी आपका डोमेन है वो टाइप कर देना, और कॉल टू एक्शन यानी कि जो लर्न मोर बटन है उसे आप चेंज करके ऑर्डर नाउ या शॉप नाउ कर देना, ठीक है, कुछ इस तरह। दैट्स इट. अब बस आपको पब्लिश करना है और अपने फेसबुक एड अकाउंट में बैलेंस रखना है वॉलेट में। आपकी एड जो है रन होना स्टार्ट हो जाएगी और अगर आपकी डिजाइन अच्छी होगी तो आपको पहले दिन से ही सेल आना शुरू हो जाएगी।
दो से तीन दिन मैक्सिमम एड को रन करना है। अगर फिर भी सेल नहीं आती है या बहुत लॉस में चल रहे हो, आपको उस एड को बंद कर देना है। अब मैं आपको दूसरा कैंपेन क्रिएट करके बताता हूँ, जो कि है मैनुअल कैंपेन। तो अगेन आपको आना है क्रिएट पर, सेल्स पर क्लिक करना है, कंटिन्यू करना है, मैनुअल सेल्स कैंपेन कंटिन्यू। अब देखो यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, एक होता है कैंपेन, एक होता है एड सेट और एक होता है एड। कैंपेन में जनरली हम बजट वगैरह डिसाइड करते हैं, एड सेट में हम टारगेटिंग करते हैं कि हमें किन को एड दिखाना है, और एड में हम जो है क्रिएटिव्स यानी कि इमेजेस, वीडियोस अपलोड करते हैं, टेक्स्ट वगैरह डालते हैं और एड को पब्लिश करते हैं। अब देखो कैंपेन तो एक ही होता है, लेकिन एड सेट आप मल्टीपल एड सेट बना सकते हो। जैसे कि एक में आप डॉग्स को टारगेट कर रहे हो, दूसरे में आप कैट्स को टारगेट कर रहे हो, और एक एड सेट के अंदर भी आप मल्टीपल एड्स क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि अलग अलग इमेजेस, किसी में आप लड़कियों की इमेज डाल रहे हो, किसी में आप लड़कों की इमेज डाल रहे हो, वैसा। तो सबसे पहले हम कैंपेन क्रिएट करेंगे। तो कैंपेन नेम हम रखेंगे print On Demand हंड्रेड, ठीक है। नीचे आते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एडवांटेज कैंपेन बजट का, तो आप इसे इनेबल कर दीजिए और जितना भी आप बजट रखना चाहते हो, जैसे कि हजार पर डे का बजट, वो आप रख सकते हो यहाँ पर। नेक्स्ट करते हैं। अब आ गए हम एडसेट पर, जहां पर हम टारगेटिंग करेंगे। तो एडसेट वन नाम रख देंगे इसका, ठीक है। नीचे आते हैं। अब यहाँ पर आपको स्विच टू ओरिजिनल ऑडियंस पर क्लिक करना है और यूज ओरिजिनल ऑडियंस पर क्लिक करना है। नीचे आते हैं। अब यहाँ पर आपको लोकेशन अपडेट करना है, जैसे कि अगर आप यूएस में कर रहे हो तो आप यूनाइटेड स्टेट्स डाल दीजिए, ठीक है, जैसा मैंने आपको पहले बताया। या अगर आप इंडिया में करना चाहते हो तो इंडिया रखिए। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एज का। देखो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी टी शर्ट जो है ऐसे लोगों के लिए है जो अठारह से चौबीस की उम्र के लोग ही खरीदेंगे, तो आप अठारह से चौबीस रखिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि अठारह से चालीस या पैंतालीस सही रहेगा तो आप वो एज रखिए। जेंडर में अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने जो टी शर्ट डिजाइन किए हो वो सिर्फ वुमेन्स के लिए है, तो आप जेंडर में एडिट पर जाइए और वुमन सिलेक्ट कर लीजिए। तो ये एड सिर्फ और सिर्फ लड़कियों को दिखाई देगी, ना कि लड़कों को। नीचे आते हैं। अब बात आती है इंटरेस्ट की। यहाँ पर मेन आप टारगेटिंग करोगे किसे, जैसा कि हमने डॉग लवर्स के लिए टी शर्ट बनाया है तो हम यहाँ पर लिखेंगे डॉग लवर्स, ठीक है। इस वाले इंटरेस्ट को हम सिलेक्ट करेंगे। तो करीबन उन्नीस लाख की ऑडियंस है जो डॉग में इंटरेस्ट रखते हैं पूरे इंडिया में। जैसे आप सजेशन पे जाओगे तो डॉग से रिलेटेड और भी काफी सारे इंटरेस्ट आपके सामने आ जाएंगे, जैसे कि dogs, dog food, dog training, dog toy, dog grooming, ये सारे जितने भी हो सके जो आपको अच्छे लग रहे हैं वो इंटरेस्ट आप यहाँ पर डाल दीजिए। जैसे आप डालोगे तो आपकी एड जो है जितने भी लोग इसमें इंटरेस्ट रखते हैं उन्हीं को दिखाई देगी ना। उसके बाद आपको डिफाइन फर्दर करना है और यहाँ पर टाइप करना है इंगेज शॉपर्स, इस वाले को सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा कि जो लोग फेसबुक एड को देख के परचेस करते रहते हैं कुछ ना कुछ, फेसबुक उन्हीं को आपकी एड दिखाएगा, यानी कि रेगुलर परचेज वालों को। तो करीबन साठ लाख की कुछ ऑडियंस हमारी हो चुकी है। अब नीचे आते हैं, लैंग्वेज में हम लिख देंगे इंग्लिश, जो लोग को इंग्लिश आती है और हिंदी आती है उन्हीं को ये एड दिखाई देगी। अब बात आती है प्लेसमेंट की। यहाँ पे आप मैनुअल सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑप्शन आता है डिवाइसेस का। आप मोबाइल में एड दिखाना चाहते हो या डेस्कटॉप पे, मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप दोनों ही रखिए, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि मोबाइल से ही आपको सेल आएगी तो आप डेस्कटॉप को डिसेबल कर दीजिए। फिलहाल मैं दोनों रखूंगा। फिर आता है प्लेटफॉर्म, जहां पर चार ऑप्शन मिलते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ऑडियंस और मैसेंजर। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि दोनों को डिसेबल कर दीजिए, क्योंकि यहाँ से कुछ खास सेल्स नहीं आती है। जो सेल्स आपको आएगी वो आएगी फेसबुक और इंस्टाग्राम से। उसमें भी आपको सारी प्लेसमेंट नहीं रखना है। प्लेसमेंट यानी कि फेसबुक फीड हो गया, इंस्टाग्राम फीड हो गया, फेसबुक रील्स, इंस्टाग्राम रील्स, ये सब प्लेसमेंट्स है अलग अलग जगह। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ फेसबुक फीड रखिए, इंस्टाग्राम फीड रखिए। स्टोरीज में आप सिर्फ Instagram story, Facebook story, Instagram reels और फेसबुक रील्स सेलेक्ट कीजिए। बाकी सारी चीजें आपको डिसेबल कर देना है। अब नेक्स्ट करना है। अब आ गए हम एड में, तो इसका नाम मैंने रखा हूँ एड वन। पेज आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद मैनुअल अपलोड पे आपको सिंगल इमेज इस टाइम मैं यूज करके बताऊंगा, ना कि फ्लेक्सिबल, बिकॉज ऑलरेडी मैंने आपको फ्लेक्सिबल बता दिया हूँ। सिंगल इमेज में आते हैं, नीचे चलते हैं। अब यहाँ पर आपको इमेजेस अपलोड करना है जैसे कि हमने पहले किए। तो आइए कोई एक इमेज को अपलोड करते हैं। तो देखो कुछ इस तरीके से हमारी इमेज दिखाई देगी, ठीक है। अगर आपको इसे क्रॉप करना है कुछ इस तरह तो आप कर सकते हो, या अगर आपको रिप्लेस करना है, अगर आपके पास प्रॉपर साइज की इमेज है वन रेशियो वन की, तो आप इसे यहाँ से रिप्लेस कर दीजिए। फिलहाल मैंने क्रॉप नहीं किया हूँ, मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूँ। तो नेक्स्ट करता हूँ, इसे आप स्किप कर दीजिए और डन कर दीजिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं एड में हमारी इमेज जो है आ चुकी है। अब अगेन प्राइमरी टेक्स्ट डालना है, हेडलाइन डालना है, डिस्क्रिप्शन डालना है जो कि मैंने पहले बताया। कॉल टू एक्शन में आपको रखना है शॉप नाउ। वेबसाइट में आपको वेबसाइट की लिंक डालनी है जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया हूँ। इसे नन कर दीजिए और बस सिंपली पब्लिश बटन पर आपको क्लिक करना है। अब ये तो हमने सिर्फ एक ही इमेज ऐड की है। अगर आपको मल्टीपल इमेज ऐड करना है तो आपको ऐड टू क्रिएट करना होगा। तो ऐड वन के आगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एक्शन मेन्यू का, उस पर जाइए और इसे क्विकली डुप्लीकेट कीजिए। अब इसका नाम हम रख देंगे ऐड टू, ठीक है। अब नीचे आएंगे, बस आपको यहाँ पर जो है इमेज चेंज करना है तो इसे डिलीट करेंगे। अगेन जाएंगे इमेजेस पर और दूसरी इमेज को सिलेक्ट करेंगे। तो ये कुछ हमारी इमेजेस हो गई, इसे डन करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी इमेज अपलोड हो गई है। ये रही हमारी एड टू। तो हमें पता चलेगा कि क्या हमें सेल एड वन से आ रही है या एड टू से आ रही है। अगर एड वन से अच्छी सेल आ रही है तो एड टू को हम बंद कर देंगे, अगर एड टू से अच्छी सेल आ रही है तो एड वन को बंद कर देंगे। तो इस तरीके से आपको ad one, ad two, ad three जितने भी आपने मॉकअप्स बनाए हो ना, उतने आपको एड्स यहाँ पर क्रिएट करना है क्विकली डुप्लीकेट करके। अब अगर आप सोच रहे हो कि भाई टारगेटिंग अलग अलग कैसे करें, तो जब सारी एड आप बना लोगे ना तो उसके बाद एड सेट पे आपको आना है और इसे भी क्विकली डुप्लीकेट कर देना है। तो एज इट इज देखो एड सेट के साथ दो एड यहाँ पर कॉपी हो गए जो हमने पहले बनाए थे। अब इसका नाम एड सेट टू कर देंगे। तो एड सेट वन के अंदर दो एड है, एड सेट टू के अंदर दो एड है। एड में हमें कोई छेड़खानी नहीं करनी है। एड सेट टू में आ जाएंगे और यहाँ पर जो आपने टारगेटिंग किए हो ना ये वाली, इसे आप डिलीट कर दीजिए और यहाँ पर आप डाल दीजिए कैट, एग्जाम्पल के लिए कैट हो गया, ठीक है। सजेशन में जाके पेट्स, पेट स्टोर, इस तरीके से आप अलग अलग टारगेटिंग कर सकते हो। या आप एडसेट का नाम चेंज कर दीजिए, जैसे कि एडसेट वन में हमने टारगेट किए थे डॉग्स को, ठीक है, एडसेट टू में हमने टारगेट किए हैं कैट्स को। तो इससे समझ में आएगा कि इसमें हमने डॉग्स को टारगेट किए हैं, इसमें कैट्स को टारगेट किए। बाकी एड में कोई चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, जैसे आपने एडसेट वन में बनाया हो सेम आप एडसेट टू में भी बना सकते हो। बस टेक्स्ट वगैरह देख लेना और चेंज कर लेना। बस फिर क्या, आपको इस एड को पब्लिश करना है आपका एड सक्सेसफुली पब्लिश हो जाएगा और पहले ही दिन से सेल आना शुरू हो जाएगी अगर आपकी डिजाइन अच्छी होगी। सो गाइस, हमारे सारे स्टेप्स कंप्लीट हो चुके हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आप कैसे डिजाइन क्रिएट कर सकते हो या डाउनलोड कर सकते हो एटसी से। उसके बाद मैंने आपको बताया कि कैसे आप सप्लायर यानी कि qikink का यूज करके प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते हो। देन हमने काफी अच्छा हाई कन्वर्टिंग स्टोर क्रिएट किया shopify में। उसके बाद हमने हाई क्वालिटी के मॉकअप्स क्रिएट किए। उसके बाद मैंने आपको बताया कि कैसे आप विनिंग प्रोडक्ट फाइंड कर सकते हो, विनिंग डिजाइन फाइंड कर सकते हो माइना के थ्रू, और किस तरह हाई क्वालिटी के एड्स को डाउनलोड कर सकते हो। एंड देन लास्ट में मैंने आपको बताया कि किस तरह आप फेसबुक एड रन कर सकते हो। जो मेथड मैंने आपको बताया, अगर आप प्रॉपर तरीके से उसे फॉलो करोगे तो 101% आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। बस ध्यान में रखिए, डिजाइन सबसे इंपॉर्टेंट है। अब आपको याद होगा कि थोड़ी देर पहले हमने मोबाइल से जो है ऑर्डर प्लेस किए थे। तो जब भी कोई कस्टमर ऑर्डर प्लेस करेगा तो वो कहाँ जाएगा, वो डायरेक्टली qikink पे चला जाएगा। तो आइए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि हम आ चुके हैं qikink पर, आपको आना है ऑर्डर्स पर, स्टोर ऑन होल्ड ऑर्डर्स पर आपको क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं आज है 5 अक्टूबर, ये रहा ऑर्डर डेट 5 अक्टूबर का, ठीक है, जो हमने ऑर्डर प्लेस किए थे। सिंपली आपको लाइव पर क्लिक करना है। तो देखो मेरी सारी डिटेल आ गई, ejaz जो जो मैंने डाला था। अब जैसे ही आप यहाँ पर मूव टू लाइव करोगे, qikink के पास ये ऑर्डर चला जाएगा। एंड देन आपने जो डिजाइन दिए हो qikink उसे प्रिंट करेगा, टी शर्ट पर लगाएगा और आपके कस्टमर को भेज देगा। अब मान लो आपका कस्टमर उसे एक्सेप्ट करता है तो आपको जो उसका पैसा है वो आपके वॉलेट में आ जाएगा यहाँ पर, एंड देन बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन मान लो कि अगर आरटीओ हो जाता है तो यहाँ पर एक अच्छी बात मैं आपको बता दूं qikink की कि आरटीओ के कोई भी चार्जेस नहीं है। जी हाँ, इसका सबसे अच्छा फीचर यही है। लेकिन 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 ध्यान में रहे कि अगर आरटीओ आ जाता है तो जो आपका टी शर्ट है ना, जिसपे आपकी डिजाइन प्रिंट हो चुकी है, वो अब किसी काम का नहीं रहा। तो qikink क्या कहता है कि आरटीओ के चार्जेस तो नहीं है, लेकिन आपका जो प्रोडक्ट रिटर्न आया है वो हमारे पास पड़ा हुआ है। अब qikink क्या कहता है, आप चाहे तो इसे यहाँ पर पड़े रहने दीजिए, हमारे पास ध्यान में रहे कि उस टी शर्ट का आपने पे किया हो, हो सकता है आपने ढाई सौ रुपये पे किए होंगे, तीन सौ रुपये पे किए हो, बराबर, तो यहाँ पर आपका लॉस हो सकता है। या फिर qikink क्या कहता है कि आप इस प्रोडक्ट को किसी और कस्टमर को दे सकते हो। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बड़ा बिजनेस बना रहे हो तो इसमें आरटीओ चार्जेस तो नहीं है, लेकिन जो टी शर्ट जमा हो जाएगा ना आरटीओ के, उसे ही आप किसी और कस्टमर को भेज सकते हो। इस तरह से आप प्रॉफिट जनरेट कर पाओगे। सो गाइस, ये था पूरा वीडियो, ये था पूरा कोर्स। उम्मीद करता हूँ आपको ये कोर्स पसंद आया होगा। यकीन मानिए टोटल 8 घंटे से मैं इस कोर्स को शूट कर रहा हूँ लगातार बिना रुके, तब जाके शायद ये डेढ़ दो घंटे का कोर्स तैयार हुआ होगा। तो जितना हो सके मैंने इसमें पूरी वैल्यू दिया हूँ। अगर आपको ये कोर्स पसंद आता है तो जरूर से इस कोर्स को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं ऐसी वीडियोस लाऊं, ऐसे कोर्सेज लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching, bye.